ये class generally seven to eight days होगा, सात दिन मिनिमम, सात के बाद एट टू नाइन डेज भी चल सकते हैं। यदि हम शेड्यूल की बात करेंगे तो फर्स्ट डे आज के जो डे होंगे इसमें हम लोग जेम का इंट्रोडक्शन आपको प्रोवाइड करेंगे। जेम किस तरीके से काम करता है, हर एक टॉपिक्स पे थोड़ा थोड़ा आज डिस्कशन करेंगे ये आज के लेक्चर में। यदि हम लोग कल के लेक्चर की बात करते हैं तो कल के लेक्चर में जेम का रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे जो टॉपिक्स कवर होंगे वो है सेलर रजिस्ट्रेशन, कल का seller registration, profile update, profile update जैसे कि एमएसएमई अपडेट करना, उद्यम अपडेट करना, आईटीआर अपडेट करना, जो भी वहाँ पे प्रोफाइल अपडेट होते हैं वो सभी अपडेट करना, अकाउंट सेटिंग, अकाउंट के कुछ सेटिंग्स जिसमें सेकेंडरी यूजर क्रिएट करना, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी बदलना, ये सभी चीज़ें कुछ अकाउंट सेटिंग का पार्ट रहता है। Caution money deposit, caution money में डिपॉजिट प्रोवाइड, कैसे कॉजन मनी में हम लोग डिपॉजिट करते हैं, और एटलीस्ट एक क्यू थ्री प्रोडक्ट का पेयर, पेयर में हम लोग एंट्री करेंगे क्यू थ्री में। ये आपका सेकेंड डे का लेक्चर का शेड्यूल होगा। हम जैसे जैसे लेक्चर का डे बताएंगे ऐसे ऐसे हम आपको इसके डिटेल्स भी बताते चलते हैं। मतलब इसके साथ साथ जो हम लेक्चर लेंगे हर एक का छोटा छोटा हम लोग आज के क्लास में इंट्रोडक्शन भी मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। ओके, तो चलिए फिर बात करते हैं हम लोग यहाँ पे। सबसे पहला फास्ट है सेलर रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे दो रजिस्ट्रेशन होते हैं, एक सेलर का और दूसरा बायर का। यदि हम लोग सेलर की बात करते हैं तो हम लोग यहाँ पे एज ए सेलर है, मतलब जो भी नॉर्मल है हम लोग यहाँ पे सेलर है, कोई भी हम यहाँ पे बेच सकते हैं, ठीक है। बायर कौन होंगे? तो बायर होंगे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, जो डिपार्टमेंट के प्रोडक्ट हैं, डिपार्टमेंट है, जैसे कि पीएसयूज कंपनी, सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट, ये लोग बायर होंगे। हम यहाँ पे एज ए बायर रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, हम यहाँ पे सेलर ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सेलर अलग अलग टाइप की कंपनी सभी लोग रजिस्टर कर सकते हैं, चाहे वो प्रोप्राइटर हो, प्राइवेट लिमिटेड हो, लिमिटेड हो, एच यू एफ हो, एल एल पी कंपनी हो, पार्टनरशिप हो, या और अलग तरीके से।
ये सभी सोसाइटी वगैरह, महिला बचत गट, ये हम सभी लोग सेलर में अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सेलर में रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले केवाईसी अपडेट करना पड़ता है। तो उसके लिए दो बेस है, एक पेन या आधार। आप दोनों तरीके से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, पेन बेस्ड भी कर सकते हो, आधार बेस्ड भी कर सकते हो। आधार बेस्ड यदि आप करते हो तो आधार से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तो आप आधार बेस्ड कर सकते हैं, नहीं तो पेन बेस्ड। यहाँ पे जो यूज करेंगे केवाईसी पर्पस के लिए, केवाईसी पर्पस के लिए यूज करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे आपका खुद का सेल्फ पैन कार्ड लगेगा। पैन कार्ड जनरली दो होता है, एक कंपनी का, यदि प्रोप्राइटरशिप हुआ तो दोनों पैन कार्ड सेम होगा, पर यदि प्रोप्राइटरशिप कंपनी नहीं हुआ तो यहाँ पे पैन कार्ड कंपनी का अलग और आपका खुद का अलग। तो यहाँ पे जब केवाईसी की बात करते हैं तो केवाईसी में खुद का पैन कार्ड ही यूज करना पड़ता है या आधार बेस, आधार तो कंपनी का होता ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से आप अपने आप को ऑथेंटिकेशन करेंगे और उस बेस पे अपना सेलर को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोनों ऑप्शंस अवेलेबल है, पेन बेस्ड भी आधार बेस्ड भी। ये हो गया सेलर का रजिस्ट्रेशन। उसके बाद प्रोफाइल अपडेट, जब आपको एक रजिस्ट्रेशन हो जाएगा मतलब आपको आपका क्रेडेंशियल मिल जाएगा जिससे आप लॉगिन कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए एक लॉगिन का ऑप्शन अवेलेबल है आपके पास। तो ये लॉगिन जैसे करेंगे आपसे सबसे पहले आपको यूजर आईडी मांगा जाएगा। यहाँ पे आपसे यूजर आईडी मांगा जाएगा। ये यूजर आईडी ही यहाँ से जनरेट होगा जब आप सेलर का रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो आपको किस नाम से रजिस्ट्रेशन करना है वहां पे आप जनरेट करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए यूजर आईडी मिल जाएगा। तो यहाँ से आप लॉगिन का प्रोसेस चालू कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद उसके बाद आपके पास सबसे पहला काम रहेगा प्रोफाइल को अपडेट करना। ये आपका जो प्रोफाइल है उसको अपडेट करना पड़ेगा। प्रोफाइल अपडेट करते वक्त आपसे कुछ चीजें पूछा जाएगा, जैसे कि यहाँ पे मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है प्रोफाइल अपडेट करते वक्त। यदि हम लोग प्रोफाइल अपडेट करते वक्त मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स की बात करेंगे तो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स में है, यदि आपका कंपनी है तो कंपनी का पैन कार्ड, ये मैंडेटरी है। यदि आप प्रोप्राइटर हैं तो खुद का सेल्फ पैन कार्ड, एड्रेस, जिस नाम से आपका कंपनी जहां रजिस्टर्ड है वहां का एड्रेस, बैंक अकाउंट, आपके पास जो नाम से आपकी कंपनी है उस उस नाम से आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, मतलब करंट अकाउंट होना चाहिए। तो ये जो चीजें हैं ये आपके लिए मैंडेटरी लिस्ट है, इतना आपको डिटेल्स लगेगा, ये आपका मैंडेटरी हो गया। ऑप्शनल की बात करते हैं, ये मैंडेटरी हो गया। अब ऑप्शनल में, ऑप्शनल में क्या क्या लगेगा, तो ऑप्शनल की यदि हम बात करेंगे तो ऑप्शनल में अलग अलग चीजें। ऑप्शनल के लिस्ट में है हमारे पास GST, Udyam, startup India, ITR. यदि आपका कंपनी का डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मतलब कंपनी चालू होने का डेट 24 महीने से कम है तो आईटीआर मैंडेटरी नहीं है, नहीं तो आपके लिए आईटीआर मैंडेटरी हो जाएगा। आईटीआर एटलीस्ट वो एक साल का आईटीआर, ये आपके लिए ऑप्शनल में है, तो इसके बेनिफिट मिलेंगे, नहीं है तो उसके बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो ये आपके लिए ऑप्शनल है।
हेलो हेलो सर
हाँ बोलिए।
हाँ थोड़ा सा पहले से सर रिपीट कर सकते हैं मुझे मेरा वॉइस ही गया था कहीं वो वॉइस में मुझे नहीं आ रहा था थोड़ा सा पहले से रिपीट कर दीजिए प्लीज सर।
ऐसे ही है सर, हम लोग रजिस्ट्रेशन के लिए हम लोग बता रहे हैं यहाँ पे।
एक ओवरलुक। हाँ वही तो वही सर सेलर रजिस्ट्रेशन का जो सबसे पहले अपने पार्ट बताया ना तो वो थोड़ा सा ये कर दीजिए ना सर प्लीज आप तो सीधे सेकंड पॉइंट से मुझे वॉइस आ रहा है सर।
ठीक है, देखो पहले सेलर रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास पेन बेस्ड या आधार बेस्ड रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, उसके लिए मैंडेटरी लगेगा। इस बेस पे अपना आप सेलर रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। यहाँ पे पैन कार्ड या आधार कार्ड खुद का लगता है, और उसके बाद आपको जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे प्रोफाइल अपडेट के लिए वो company PAN card, address, bank account और ये डॉक्यूमेंट्स लगेगा। जीएसटी, उद्यम, स्टार्टअप इंडिया और आईटीआर, ये ऑप्शनल है और ये होगी आपके पास मैंडेटरी लिस्ट। तो यहाँ से आपका प्रोफाइल आपका अपडेट हो जाएगा। ये आपका प्रोफाइल अपडेट होने के बाद आपसे पूछा जाएगा, तब तक अभी भी क्या आप प्रोफाइल अपडेट करने के बाद आप जेम पे काम कर पाओगे? नहीं, अभी भी आप जेम पे काम नहीं कर पाओगे जब तक आप फोर्थ नंबर को कंप्लीट नहीं करोगे। फोर्थ नंबर बोलता है कॉजन मनी डिपॉजिट। ये एक डिपॉजिट अमाउंट है। डिपॉजिट आप जेम पे रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, जैसे आप कहीं पर भी कोई लाइसेंस वगैरह लेते हो देखो तो वहां पे आपसे कुछ अमाउंट डिपॉजिट के तौर पे रखा जाता है। ऐसे जेम में भी है। जेम में आपको यदि अकाउंट बनाना है तो यहाँ पे कुछ फंड आपको डिपॉजिट के तौर पे रखना है। जब अपना अकाउंट क्लोज कर देंगे तो पैसा आपको वो रिफंड कर दिया जाएगा। तो ये डिपॉजिट है फाइव थाउजेंड मिनिमम, कितना है? पांच हजार। यदि आपका टर्नओवर एक करोड़ से नीचे है, turnover less than one C R, तो आपको लगेगा पांच हजार। दस हजार लगेगा यदि आपका turnover one C R to ten C R के बीच है तो दस करोड़। और पच्चीस हजार लगेगा यदि आपका टर्नओवर दस करोड़ से ज्यादा है। तो ये आपको एक डिपॉजिट करना पड़ेगा, ये अमाउंट ये आप डिपॉजिट कर देंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ये आपका एक डिपॉजिट के तौर पे एक लगने लगेगा। ठीक है, ये आपको एक डिपॉजिट के तौर पे ये सभी चीजें देना पड़ेगा।
सर एक बार इसका वो, अच्छा ठीक है सर, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, वही देखना था बस। पाँच हजार कितने पे और एक करोड़। ठीक है sir।
Hello excuse me sir.
हाँ बोलिए।
Sir वो रजिस्टर करने के लिए कौन सा वेबसाइट में जाके करना है सर?
सर, वो हम लोग आगे आगे सभी चीजें बताएँगे, आप हर एक टॉपिक वाइज थोड़ा थोड़ा कवर करेंगे, मैंने बोला।
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ओके ठीक है सर सॉरी।
ठीक है, यहाँ तक आपको ये डिपॉजिट करना पड़ेगा। पर इस डिपॉजिट में भी छूट है जिसको हम लोग एग्जम्पशन बोलते हैं। एग्जम्पशन मिलेगा। एग्जम्पशन किसको मिलेगा? यदि आपके पास एग्जम्पशन, अब हम लोग आते हैं एग्जम्पशन के क्राइटेरिया में, जिसमें हम लोग छूट बोलते हैं। ये पैसा आपको डिपॉजिट नहीं करना पड़ेगा, ये पांच दस पच्चीस जो भी है। यदि आपके पास उद्यम का सर्टिफिकेट है, सिर्फ उद्यम नहीं, उद्यम प्लस कास्ट में हो आप, तो आपको डिपॉजिट नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ उद्यम नहीं, उद्यम तो सबके पास है, हमारे पास सभी, सबके पास उद्यम है, पर आपको भरना पड़ेगा। उद्यम प्लस आप कास्ट में हो तो आपको डिपॉजिट नहीं करना पड़ेगा। उद्यम प्लस कंपनी का ओनर फीमेल है तो भी उनको डिपॉजिट नहीं करना पड़ेगा। इन दोनों को इस पैसे में छूट मिलेगा, उनको ये पैसे डिपॉजिट करने की जरूरत नहीं है। हाँ, आप कास्ट में हो पर, पर आपके पास उद्यम नहीं है तो भी आपको पैसा भरना पड़ेगा। अब और एक चीज, इन केस आपने ये पैसा भर दिया है, एज्यूम करते हैं ये पैसे को आपने भर दिया है, तो क्या होगा? आप एग्जम्पशन में थे और पैसे भर दिए तो क्या होगा? तो भी आपको ये पैसा रिफंड मिल जाएगा। आप कभी भी इसको रिफंड ले सकते हो। तो ये है वन।
सर कास्ट कौन सी कास्ट कौन सी?
सर एक चीज आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं, क्लास चालू हो रहा था, सबसे पहले रिक्वेस्ट एक चीज है कि प्लीज आपको जिसको जो पूछना है हैंड रेज करके पूछेंगे या फिर चैट बॉक्स में क्वेरी डालेंगे, है ना, डायरेक्ट अनम्यूट करके नहीं पूछना है।
यहाँ तक किसी को कुछ पूछना है तो हैंड रेज कर सकते हैं, या फिर आपको हैंड रेज नहीं पता तो चैट बॉक्स में अपना क्वेरी भी डाल सकते हैं। और प्लीज सबसे रिक्वेस्ट है कि म्यूट रखेंगे। हाँ वर्मा सर बोलिए।
सर इसमें पार्टनरशिप और फर्म की कंडीशन में क्या होगा इस कंडीशन में?
कुछ भी तभी भी यदि आपका कंपनी ओनर जो है लेडीज है, या फिर आपका जो मेन ओनर है जिसका नाम से आप केवाईसी कर रहे हैं, तो फिर आपको छूट हो जाएगा।
जी जी, थैंक यू सर.
ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट पार्ट की ओर। उससे पहले नेक्स्ट पार्ट जाने से पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मेरा नाम आदित्य पंडित है, मैं एज ए आपका ट्रेनर और BHAGAT TECHNO के ओनर। ठीक है, हमारे नाम से आप जहाँ पे हैं प्लेटफॉर्म पे BHAGAT TECHNO के, वो उसके ओनर भी हूँ और मैं ही आपका ट्रेनर हूँ। आगे आपको सिर्फ हम यहाँ पे ट्रेनिंग तक हम आपके साथ नहीं है, आफ्टर ट्रेनिंग भी हम आपके साथ बने रहेंगे। जैसे कि हमारे टीम आपके साथ है, वैसे ही आपको आगे भी हमारे टीम आपके साथ रहेंगे। ये हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है tender solution dot co dot in, ये हमारा वेबसाइट है। यदि आप यहाँ फोटोग्राफ्स में देखेंगे तो हम ये ट्रेनिंग्स करते हुए हम फोटो दे रहे हैं, दिखा रहे हैं। ये एक इंजीनियरिंग कॉलेज है जहाँ पे हमने ट्रेनिंग प्रोवाइड किया था। ये हमारे खुद के क्लासरूम्स के ट्रेनिंग्स के फोटोग्राफ्स है, ऐसे अलग-अलग जो ऑफलाइन पुणे, अभी नेक्स्ट दिल्ली और कोलकाता, ऐसे अलग-अलग जगह पे हम लोग ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। ये आपको सर्टिफिकेट मिलता है ऑफलाइन में, ऑनलाइन में भी आपको सर्टिफिकेट मिलेगा जो हमारे वेबसाइट से मिलेगा। यहाँ पे आपको जेम सर्टिफिकेट बोल के रहेगा, यहाँ से आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे ट्रेनिंग के चार पांच दिन के बाद। ये आपका ट्रेनिंग का आ जाएगा। यहाँ पे बैच डिटेल्स, मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूँ। बैच का आपको नंबर मिल जाएगा, उस बैच पे आपका नंबर नाम ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, पुराने बैच के सर्टिफिकेट डिलीट होते रहते हैं और नए बैच के सर्टिफिकेट आते रहते हैं। तो यहाँ से आपको आपका सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर पाएंगे। मैडम आपको, jaya Mdam है जो आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देगी। यदि नंबर हमारे टीम के जानना चाहते हैं तो नीचे आपको हमारे टीम के नंबर्स मिल जाएंगे। ये हम लोग ओएनजीसी को ट्रेनिंग प्रोवाइड किए थे, ऐसे हम लोग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को भी ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि अभी तक जो हम लोगों ने कर दिया है वो है ओएनजीसी, बीआईएस, सीआरपीएफ और बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेज, मेडिकल हॉस्पिटल्स, है ना, ये सभी चीज़ों को ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। अभी इसी मंथ के लास्ट में हिमालय, हिमालय इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रेनिंग है जिसको हम लोग ट्रेनिंग देना जान, देने जा रहे हैं, वो है अरुणाचल प्रदेश में। तो ऐसे हम लोग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ भी हम लोग उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं।
ये सब ऑफिस के फोटोग्राफ्स है जो हमारे साथ बाद में हम लोग ट्रेनिंग के बाद सभी स्टूडेंट फोटोज निकाले थे। और नेक्स्ट यदि हम लोग बात करेंगे तो हमारे यहाँ पे टीम्स के आपको नंबर मिल जाएंगे। मेरा नाम आदित्य पंडित है और यहाँ Baishali Madam, ये दत्ता सर, ये jaya Mdam का है, ये हमारे वैशाली और ये रोनित सर। ऐसे हमारी टीम है। और भी टीम के कुछ हैं जिनके अभी तक यहाँ पे वेबसाइट में अपडेट नहीं हुए हैं, पर और भी इनके साथ हमारे जुड़े हुए हैं, दो तीन, तीन चार और मेंबर्स हैं। तो आपको सर्टिफिकेट वगैरह आगे जब भी सर्टिफिकेट्स के होंगे और आगे नेक्स्ट ग्रुप में छोड़ के आपको सपोर्ट की जरूरत होगी, तो आपको जो आपका कंसर्न पर्सन है उनको, या फिर वहां से भी आपको सपोर्ट नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पे jaya Mdam से कांटेक्ट करेंगे। पहले आपके जो कंसर्न पर्सन है उनको कांटेक्ट करेंगे, आपके लिए ग्रुप अवेलेबल रहेगा, आप ग्रुप में अपना जो भी क्वेरी होगा डालेंगे और नेक्स्ट आप jaya Mdam से कांटेक्ट करेंगे। तो ये आपका कंसर्न होगा आफ्टर ट्रेनिंग। यही बात यहाँ से आप अपना हमारा BHAGAT TECHNO का ऐप डाउनलोड कर पाएंगे। डाउनलोड BHAGAT TECHNO ऐप पे यहाँ से आप जाएंगे तो आपका BHAGAT TECHNO के वेबसाइट पे जाएगा, या फिर PLAY STORE में आप BHAGAT TECHNO बोल के सर्च कर देंगे तब भी आपको ऐप मिल जाएगा। ये ऐप से आप ये ऐप डाउनलोड कर लेंगे और आपको जो, जैसे कि मैंने बोला, आपके कंसर्न पर्सन जो भी है वो आपको यहाँ पे आपका वीडियो का एक्सेस आपको प्रोवाइड कर देंगे, जहां से आप जो भी हमारे ट्रेनिंग हो रहे हैं रिकॉर्डेड लेक्चर का वीडियो आपको वहां से मिल जाएगा। ये छोड़ के भी हमारे सपोर्ट सिस्टम के तौर पे थोड़े और भी अवेलेबल है, जैसे कि हर दो से तीन महीने बाद बाद हम एक ट्रेनिंग भी अरेंज करते हैं, मतलब आपके डाउट्स के लेक्चर। तो वो डाउट के लेक्चर आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, जो नए अपडेट होते हैं GEM के बारे में, और आपके कुछ डाउट्स रह गए जो सॉल्व नहीं हो रहे हैं या कुछ प्रॉब्लम्स आए तो वहां पे आपको वो सॉल्व होके मिलेगा। तो ये हमारा नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा। जो भी वीडियो के एक्सेस है या आपको सपोर्ट है वो वन ईयर तक आपको विदाउट एनी चार्जेबल बेस पे मिलेगा। सपोर्ट मतलब कोई प्रॉब्लम रहा तो, आप कोई काम नहीं कर पा रहे हैं तो फिर वो सपोर्ट में नहीं आएगा, काम करके देना है वो चार्जेबल बेसिस पे। कोई प्रॉब्लम आ रहा है काम करते वक्त तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगा। हाँ, अर्जेंट बेसिस पे थोड़ा मुश्किल हो सकता है, थोड़ा टाइम आपको लग सकता है। चलिए, तो ये हमारे तरफ से डिटेल्स थे। फिर से आते हैं हम लोग बैक हमारे मेन मॉड्यूल पे। यहां तक किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। मोहसिन खान सर बोलिए।
अ, सर अ, मेरा क्वेरी ये था कि जैसे अपन इस पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं जैम पे, अब अपना जो फर्म है वो नया है, टर्नओवर में अगर अपना अच्छा है वन सी आर का है और अपने पास पास परफॉर्मेंस वगैरह नहीं है, अपने पास सप्लाई के उसमें जा रहे हैं अपन के अपन को प्रोडक्ट की सप्लाई करना है।
हम्म। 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 प्रॉब्लम क्या है वो बताओ, प्रॉब्लम्स बताइए।
प्रॉब्लम प्रॉब्लम ये है तो उसमें क्या होता है एक्चुअली सर, बिड में ना पास परफॉर्मेंस मांगा जाता है तो जी।
आगे बा- सर वही चीज बता रहा हूँ, उसके लिए आगे बात करते हैं। पहले जहाँ तक हम पूछ रहे हैं, जहाँ तक हम डिस्कशन कर रहे हैं, वहाँ तक में कुछ प्रॉब्लम है। हमने अभी तक रजिस्ट्रेशन से लेके कॉजन मनी तक हमने बात किया है।
No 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 sir, clear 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 clear.
आपके टॉपिक्स आएँगे तो फिर आप उसके रिगार्डिंग टॉपिक्स में पूछने का है ना।
Okay sir.
ठीक है, तो हम लोग यहाँ तक कॉजन मनी तक पहुँचे थे। यहाँ कॉजन मनी आपने डिपॉजिट किया कि आपका अकाउंट चालू। अब क्या होगा, अब आप प्रोडक्ट को, अब आपको क्या ऑर्डर मिलेंगे? देखो अब यहाँ पे ऑर्डर मिलने के तरीके कैसे हैं। अब आप कोई भी जेम पे आप रजिस्ट्रेशन क्यों कर रहे हो? ताकि आपको यहाँ पे ऑर्डर मिले, इसलिए तो आप जेम पे रजिस्ट्रेशन कर रहे हो। तो जेम पे रजिस्ट्रेशन से ऑर्डर मिलने के कितने तरीके हैं यहाँ पे? एक है डायरेक्ट परचेज, डायरेक्ट परचेज, ठीक है, ये एक नंबर। दूसरा जो है बिड, और तीसरा पुश बटन प्रोक्योरमेंट। ये ऐसे तीन ऐसे तरीके हैं जहाँ से आपको ऑर्डर मिल सकता। ये तीन तरीके से आपको ऑर्डर मिल सकता है। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग डायरेक्ट परचेज का, जो सबसे ज्यादा पॉपुलर भी है और इससे ही सबसे ज्यादा ऑर्डर निकलता है। अब यहाँ पर भी यदि हम लोग बात करेंगे तो डायरेक्ट परचेज के दो पार्ट है। डायरेक्ट परचेज को हम लोग दो अलग-अलग पार्ट में तोड़ सकते हैं। क्या-क्या है वो दो पार्ट? एक है जिसको आप लोग एल वन परचेज के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा, दूसरे आप लोग डायरेक्ट परचेज बोलते हैं जनरली। ये आप लोगों का नाम है, पर इसका एक्चुअली हम इसके प्रॉपर नाम को जानते हैं। प्रॉपर यदि हम लोग नाम की बात करेंगे तो क्या है इसको? इसको बोलते हैं विथ कंपेयर। डायरेक्ट परचेज कैसे मिलेगा आपको? With compare. और एक होगा एल वन परचेज में कंपेयर के साथ, और डायरेक्ट परचेज कैसा होगा? Without compare, without compare. तो ऐसे डायरेक्ट परचेज को दो पार्ट में हम लोग यहाँ पे तोड़ सकते हैं। एक को बोलेंगे विथ कंपेयर, एक को बोलेंगे विदाउट कंपेयर। पर बोलचाल के लैंग्वेज में हम लोग इसको एल वन परचेज बोलते हैं और इसको हम लोग डायरेक्ट परचेज के नाम से जानते हैं। बट दोनों डायरेक्ट परचेज का ही पार्ट है।
अब आते हैं इसकी लिमिट कितनी है, कितना तक खरीद सकता है, मतलब बायर कितना तक खरीद सकता है या फिर आपको कितना तक अमाउंट तक ऑर्डर मिल सकता है। यहाँ पे आप बंच नहीं अलाउड नहीं है, मतलब आपको दो खरीदना है। मान लीजिए आपको इन्वर्टर भी चाहिए बायर को और बैटरी भी चाहिए। अमाउंट है तीन लाख रुपया, तीन लाख में उनको तीन इन्वर्टर और बारह बैटरी चाहिए, ऐसा बायर ने आपको बता दिया। तो आप दोनों का सिंगल ऑर्डर नहीं निकाल सकते, इन्वर्टर का अलग ऑर्डर निकलेगा और बैटरी का ऑर्डर अलग निकलेगा, भले क्वांटिटी बारह हो या पांच हो, दो अलग अलग ऑर्डर निकलेंगे डायरेक्ट परचेज में। डायरेक्ट परचेज में दोनों का मिला के एक ऑर्डर नहीं निकलेगा। कुछ रूल्स ध्यान से जानना, ये जेम का रूल है कि डायरेक्ट परचेज में दो प्रोडक्ट का ऑर्डर आपको एक साथ नहीं मिल सकता है, दोनों के वर्क ऑर्डर अलग अलग मिलेगा। ऑर्डर मिल सकता है पर दोनों का अलग अलग वर्क ऑर्डर मिलेगा। चलिए तो हम इसके लिमिट के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे जो भी आप ऑर्डर होगा, सिंगल ऑर्डर की वैल्यू बता रहा हूं, सिंगल ऑर्डर की वैल्यू है फाइव लाख। इसमें भी छूट यदि हम लोग बात करेंगे, क्या चीज छोड़ के एग्जम्पशन में है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, जैसे कि कार, एंबुलेंस वगैरह, उसकी लिमिट है थर्टी लाख, और एंबुलेंस कार वगैरह छोड़ के बाकी जो भी ऑर्डर है ये आपको पांच लाख रुपया तक का ऑर्डर डायरेक्ट परचेज के थ्रू से मिल सकता है। ठीक है, कितना तक था? फाइव लाख तक का ऑर्डर आपको डायरेक्ट मिल सकता है। तो एक्चुअली ये डायरेक्ट परचेज है क्या, ये समझना जरूरी है। डायरेक्ट परचेज बिल्कुल अमेजन की याद कर लो। आप लोगों ने अमेजन वगैरह से कुछ खरीदा है? शायद ऐसा होगा ही नहीं कि बहुत ही कम लोग होंगे जिसने खरीदा नहीं होगा। जैसे मुझे वॉच पसंद आ गया तो मैं इसको पसंद किया और इसको हम लोगों ने ऐड टू कार्ट कर लिया। क्या करता हूं, इसको ऐड टू कार्ट कर लेता हूं। जो ये बेच रहा है उनको ये ऑर्डर मिल जाएगा और वो मुझे डिलीवरी कर देंगे। यही चीज होता है यहां पर भी डायरेक्ट परचेज के पार्ट में। मतलब यहां पे आपके कॉम्पिटिटर वगैरह को किसी के बाद कोई भनक तक नहीं लगेगा, ऑर्डर जिसको जा रहा है उनको ऑर्डर डायरेक्ट चला जाएगा। नो, और इसमें क्या है, वेटिंग पीरियड नहीं है, तुरंत ऑर्डर। अभी मैंने ऑर्डर रिलीज करना है तो तुरंत का तुरंत ऑर्डर रिलीज हो जाएगा। ठीक है, अब यहां पे बात करते हैं, यहां पे फिर दोनों में डिफरेंस क्या है। दोनों तो डायरेक्ट परचेज है, तो दोनों में डिफरेंस क्या है। विथ कंपेयर में क्या होता है, जब भी बायर अब ऑर्डर प्लेस करेगा तो बायर को कंपैरिजन करना पड़ेगा। जैसे कि हम लोग एक बायर के आईडी से देखो लॉगिन करते हैं तो आपको एक आइडिया आ जाएगा।
यहाँ पे हम लोग बात करते हैं डायरेक्ट परचेज में। मान लीजिए मुझे कोई भी कुछ भी सामान चाहिए, एग्जाम्पल डेस्कटॉप ही चाहिए या बैटरी जैसे बोला बोले, या इन्वर्टर चाहिए। जैसे हम लोग बात कर रहे हैं इन्वर्टर, इन्वर्टर ले लिया। अब बायर को इन्वर्टर कैसा चाहिए, तो कुछ केवीए वगैरह होगा, तो यहाँ पे उसके पास फिल्टर अवेलेबल है। कितने का चाहिए इनपुट, तो होगा इसका डिटेल्स, टाइप ऑफ बैटरी। चलो चलिए यहाँ पे जो है एफिशिएंसी मान लीजिए सेवेंटी टू एट्टी परसेंट वाला चाहिए, ऐसा अज्यूम कर लेते हैं। कितना क्वांटिटी चाहिए, यहाँ पे हम लोग क्वांटिटी डालते हैं। बायर को चाहिए पाँच क्वांटिटी या दस, पाँच, सर्च पाँच क्वांटिटी। एल वन कौन आ रहा है यहाँ पे, सेवेंटी टू थाउजेंड वाला। देखो कौन आ रहा है, सेवेंटी टू थाउजेंड वाला। अब जिसको यहाँ पे एल वन दिखा रहा है, इसीलिए हम इसको एल वन परचेज बोलते हैं, क्योंकि जो यहाँ पे एल वन आ रहा है ऑर्डर उसको ही जाएगा। अब विथ कंपेयर बोला है तो कंपैरिजन करने के बाद, मतलब कंपैरिजन करने के लिए दो अलग-अलग ब्रांड होने चाहिए, एक ब्रांड, दो ब्रांड। अब मैं लुमिनस का है, ये भी लुमिनस का है, मैं इसको कंपेयर करूँगा तो कंपेयर नहीं होगा। मिनिमम तीन ब्रांड होने चाहिए। माइक्रोटेक नहीं होगा क्योंकि ऊपर में हम लोगों ने माइक्रोटेक लिया है, तो माइक्रोटेक के साथ भी कंपेयर नहीं कर सकते। हाँ, ये अलग ब्रांड है, फाइव फास्ट सोलर, इसके साथ कंपेयर कर सकते। तो आपको तीन के साथ कंपेयर करना है जो जेम पे अवेलेबल है, और कंपेयर होने के बाद जो यहाँ पे एल वन आ रहा है ऑर्डर उसको ही चला जाएगा कंपैरिजन करने के बाद। अब जो एल वन है, करंट एल वन, ऑर्डर उसको जाएगा। दोनों सेम प्रोडक्ट है, इसको ऐड टू कार्ट करेंगे, ऑर्डर रिलीज हो जाएगा डायरेक्ट परचेज से। ठीक है, ये है डायरेक्ट परचेज जिसको हम लोगों का लिमिट है पांच लाख। ये सेवेंटी टू थाउजेंड का है, हम ये पांच लाख तक खरीद सकते हैं सिंगल ऑर्डर। इसको हम लोग एल वन परचेज बोलते हैं। क्लियर है? कोई डाउट है किसी को यहां तक में एल वन परचेज में?
आते हैं सेकेंड पार्ट पे, direct purchase without compare.
Sir doubt है।
बोलिए सर।
सर डाउट ये है कि मतलब जब एल वन परचेज चेक करना है हमें तो उसके लिए वो बायर की आईडी जरूरी होनी चाहिए कि हम सेलर के अपनी आईडी में भी तीन चीज को कंपेयर करके चेक कर सकते हैं?
चेक कर सकते हैं पर वहां से रिजल्ट हंड्रेड परसेंट गारंटेड नहीं मिलेगा। बायर के आईडी से एकदम गारंटेड मिलेगा। आपके पास सेलर के आईडी में फिल्टर अवेलेबल है, पर परचेज डायरेक्ट परचेज बोलते हैं, डायरेक्ट सेल नहीं बोलते। आपका काम है परचेज करना, तो परचेज का परचेज का काम किसका है? बायर का। तो यहाँ से प्रॉपर चीजें जो होगा वो बायर के आईडी से होगा। सेल का काम है सेलर में, परचेज का काम है बायर के आईडी में, तो इसलिए बायर के आईडी में ही एल वन वगैरह होता है।
Okay sir.
Shivaji sir, Shivaji Patil बोलिए। पाटिल सर, शिवाजी पाटिल।
हेलो।
हाँ बोलिए।
हाँ सर। हाँ सर, अपने पास बायर का यूजर आईडी और पासवर्ड रहेगा
हाँ।
तो हम वो जो ऑर्डर है एल वन में कोई भी आने दो, तीन में मैं भी हूँ, तो वो हम हम अ, मेरे लिए खुद के लिए फाइनल कर सकते हैं ऑर्डर?
नहीं, जो आपका प्रोडक्ट वही एल वन के लिस्ट में आना चाहिए तो ही आपको ऑर्डर मिलेगा।
अच्छा, एल वन के लिस्ट में आना चाहिए।
एल वन में जो L one current L one दिखा रहा था वहां पे आना चाहिए तो ही ऑर्डर मिलेगा।
Okay sir, thank you. Okay.
चलिए तो हम लोग आते हैं नेक्स्ट टॉपिक्स पे, ठीक है। हम ये आपको बताएंगे कि आपका प्रोडक्ट वो करंट एल वन में कैसे लाना है। मतलब सभी तो नहीं, पर सेवेंटी टू एट्टी परसेंट आप प्रोडक्ट अपना वहां पे लेके आ जाओगे, आपको जिस रेट में चाहिए उस रेट में। तो यहाँ आते हैं सेकंड पार्ट पे, इसको बोलते हैं डायरेक्ट परचेज विदाउट कंपेयर। अब विदाउट कंपेयर सेम मान लीजिए मुझे बैटरी चाहिए, बैटरी मतलब लेड एसिड बैटरी बोलते हैं इसको, ये इसका कैटेगरी है, ठीक है। अब मुझे बैटरी चाहिए, बैटरी कितना चाहिए? बैटरी चाहिए मुझे मान लीजिए दो या चार, एज्यूम करते हैं चार मुझे बैटरी चाहिए, तो हम चार बोल के डाल देंगे। अब यहाँ पे चार बैटरी का रेट दिखेगा, एक बैटरी का नहीं दिखेगा, चार बैटरी का आपको रेट दिखेगा।
अब हम बात कर रहे हैं डायरेक्ट परचेज विदाउट कंपेयर। अब ऑर्डर आप किसी को भी दे सकते हो, क्योंकि अमाउंट क्या है पच्चीस हजार, इसकी लिमिट कितनी है पच्चीस हजार, इसकी लिमिट है पच्चीस हजार। पच्चीस हजार से नीचे के जो भी प्रोडक्ट है देखो सबके सामने ऐड टू कार्ट आ रहा है, यहां पर भी आ रहा है, यहां पर भी आ रहा है। अब आप ऑर्डर किसी को भी दे सकते हो, इसको भी दे सकते हो, इसको भी दे सकते हो। अब इसको ऑर्डर देना है ऐसा नहीं है। अब आप ऑर्डर नीचे में जैसे ही अमाउंट पच्चीस हजार को क्रॉस कर गया, ऐड टू कार्ट आना बंद हो गया और कंपेयर का ऑप्शन चालू हो गया, देख लो। ठीक है, पच्चीस हजार के नीचे हम इसको भी ऑर्डर दे सकते हैं, इसके ऊपर भी ऐड टू कार्ट करेंगे तो देखो सेम ऑप्शन आ जाएगा। ऑर्डर इसको भी ऑर्डर देना है तो इसको भी ऑर्डर दे सकते हैं। ये कब होगा? पच्चीस हजार से नीचे वाले में। पच्चीस हजार से ऊपर में आपका प्रोडक्ट यहां आना ही चाहिए तो ही आपको ऑर्डर मिलेगा। तो ये दो अलग-अलग खरीदने का तरीका है, एक का लिमिट पच्चीस हजार, एक का लिमिट पांच लाख। क्लियर हो गया? डायरेक्ट परचेज में कोई किसी को डाउट है अभी और? चलिए तो हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। अब आपको ऑर्डर की बात करते हैं बिड, है ना, हम लोग बात करेंगे बिड के बारे में। नेक्स्ट, बिड क्या होता है? जैसे डायरेक्ट परचेज अलग-अलग टाइप के होते थे, ऐसे यहाँ पे बीड भी अलग-अलग टाइप के हैं। तो बीड कितने टाइप के हैं? तो बीड भी बहुत टाइप के हैं यहाँ पे। कितने? तो बीड देखो कितने टाइप के बीड अवेलेबल है। एक को बोलते हैं प्रोडक्ट बीड, फिर है सर्विसेज बीड, थर्ड है बीओक्यू बीड, फोर्थ है प्रोडक्ट कस्टम बीड और फिफ्थ है सर्विस कस्टम बीड। ठीक है, तो ऐसे आपको यहाँ पे पांच अलग-अलग टाइप के बीड मिलेंगे। ये पांच टाइप का बीड है। पांचों बीड को भरने का तरीका या फिर बायर की तरफ से पब्लिश करने का तरीका अलग है। मैं यहाँ पे दोनों कवर करने वाला हूँ, है ना, सेलर भी और बायर भी। पहले सेलर कवर करूंगा फिर बायर, इसीलिए दोनों के टॉपिक्स कवर करते जा रहा हूँ। जो जैसा आ रहा है फ्लो में वो टॉपिक्स कवर करते भी जा रहा हूँ। जैसे डायरेक्ट परचेज हम लोग बायर की तरफ से बताए, बीड में दोनों की तरफ से बता रहा हूँ, सेलर का भी और बायर का भी। आपके भरने के तरीके अलग है, बायर यदि बीड बनाता है तो बनाने के तरीके भी अलग-अलग होते हैं।
तो आपको ये सभी तरफ का बिड समझना पड़ेगा, सबको स्टडी करना पड़ेगा और सबको समझना पड़ेगा। फिर भी हम लोग थोड़ा सा इसमें डिटेल्स में चले जाते हैं। प्रोडक्ट बिड कब होगा? जब प्रोडक्ट जेम के मार्केट में अवेलेबल है। अब अमेजन में मुझे क्या सब कुछ मिल जाता है? नहीं मिलता। ऐसे ही आपको जेम पे सब कुछ नहीं मिलेगा, बहुत सारी चीजें नहीं है। अब मैं ही आज एक ढूंढ रहा था, मुझे हीटिंग का स्लाइडर चाहिए था जो जेम पे नहीं है। अब ऐसा मुझे पैनल वगैरह मिला पर स्लाइडर नहीं मिला, तो नहीं है अवेलेबल हर चीज, है ना। तो यहाँ पे अब उसको यदि बायर को कुछ चीजें, ऐसी चीजें जो खरीदना है तो वो क्या करेगा? ऐसे कंडीशन में वो दो ऑप्शन है उसके पास, एक कस्टम बिड नहीं तो बीओक्यू बिड। जो मार्केट में अवेलेबल है उसका यदि उसको डायरेक्ट परचेज के थ्रू से नहीं खरीदना है, उसको बिड बनाना है तो बिड भी बना सकता है। या फिर अब उनका अमाउंट पांच लाख से ज्यादा है तो क्या करेगा, तो उसको प्रोडक्ट बिड बनाना ही पड़ेगा, है ना। तो मार्केट में प्रोडक्ट अवेलेबल रहा, यदि पांच लाख के ऊपर रहा या फिर उसको डायरेक्ट परचेज नहीं करना है तो बायर प्रोडक्ट बिड बना सकता है। बिड का कोई लिमिट नहीं है कि पांच लाख के ऊपर ही होना चाहिए, दो लाख के नीचे होना चाहिए, ऐसा कोई लिमिट नहीं है। मार्केट में अवेलेबल रहा तो प्रोडक्ट बिड, मार्केट में अवेलेबल नहीं रहा तो बीओक्यू या कस्टम बिड, जो हम लोग आगे बात करेंगे बीओक्यू और कस्टम के बारे में। सेम सर्विसेज का है, यदि सर्विसेज अवेलेबल है तो सर्विस बिड, सर्विस अवेलेबल नहीं है तो कस्टम सर्विसेज। अब आते हैं प्रोडक्ट बिड और सर्विस कस्टम में। यदि मार्केट में प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है तो उसका कस्टम बिड निकलेगा। तो बोलेंगे सर फिर बीओक्यू बिड भी हम, हम लोग ऐसे ही बात कर रहे हैं। अब बीओक्यू बिड के कुछ रूल्स हैं। बीओक्यू बिड में सिंगल आइटम का टेंडर नहीं होता है, कम से कम पांच आइटम होने चाहिए तो आप बीओक्यू बिड बना सकते हो। पांच आइटम के नीचे बीओक्यू बिड नहीं बना सकते, पांच आइटम के ऊपर होना ही चाहिए। जो कस्टम प्रोडक्ट में ऐसा नहीं है, कस्टम एक प्रोडक्ट का भी आपको टेंडर बनाना है तो हम लोग कस्टम प्रोडक्ट बना सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे आपको अलग-अलग टाइप के बीड नजर आएंगे, पर सिर्फ बीड इतना ही नहीं है, बीड का लेक्चर हमारे यहाँ पे सबसे बड़ा होता है। यहां पर भी बीड के फिर अलग-अलग चीजें हैं, जैसे कि schedule bid, bid to R A, MSME reserved, make in India, MSME preference, make in India preference, PSC bid, proprietary article certificate, schedule bid. तो ऐसे फिर इसके भी सबलेट है, तो वो सब हम लोग आगे आगे डिस्कशन करेंगे। जब बीड का पूरा लेक्चर पढ़ेंगे तो हम लोग उसमें डिस्कशन करेंगे।
अब दोनों में एक डिफरेंस समझते हैं कि डायरेक्ट परचेज और बीड में डिफरेंस क्या है। डायरेक्ट परचेज में एक अच्छा है कि तो ऑर्डर तुरंत मिल जाता है, बीड में ऐसा नहीं है। बीड में ये ड्यूरेशन मिनिमम दस दिन का है, कम से कम दस दिन। यदि आज टेंडर निकला तो दस दिन के बाद ऑर्डर मिलेगा कोई सेलर को, दस दिन के अंदर नहीं मिलेगा, क्योंकि ये दस दिन टेंडर आपको दिखेगा जेम के मार्केट में। देखो ऐसे जितने भी टेंडर निकले हैं वो टेंडर जेम के मार्केट में दस दिन तक डिस्प्ले होगा, और फिर जितने लोग देखेंगे या जितने लोग इंटरेस्टेड है भरने के लिए वो सब लोग ये टेंडर को भर सकते हैं, है ना, ये टेंडर भर सकता है। जैसे ये स्टेशनरी का आइटम है, जंबो स्टेपलर, मीडियम स्टेपलर, है ना, ये कुछ आइटम निकले, इसका टेंडर निकला है। तो ये बीड देखो दस दिन के लिए मिनिमम रहेगा, चार तारीख से लेके फोर्टीन तारीख तक, मैं दोनों के बीच का गैप है। ये चार से लेके फोर्टीन के बीच कोई भी ये टेंडर भर सकता है। डायरेक्ट परचेज में और क्या डिफरेंस है? डिफरेंस ये है कि डायरेक्ट परचेज के लिए आपके पास एलिजिबल क्राइटेरिया बोल के कुछ नहीं होता है। मतलब एलिजिबल क्राइटेरिया वैसे बीड में जैसे कि एलिजिबल क्राइटेरिया होता है, एलिजिबल क्राइटेरिया कैसा, यदि हम बात करेंगे तो, तो बीड में कुछ एलिजिबल क्राइटेरिया हो सकते हैं। अब ये सब चीजें कब होगा, ये बायर डिसाइड करेगा। जो उसको ये टेंडर निकालना है तो एलिजिबल क्राइटेरिया क्या रखना है। मान लीजिए एक टेंडर निकाला है एक बायर ने और उनको बोला है कि आपका टर्नओवर आईटीआर तीन साल का एवरेज टर्नओवर आपके पास दस लाख होना चाहिए, ऐसा उसने क्राइटेरिया रख दिया है। दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब जो जो क्राइटेरिया एलिजिबल क्राइटेरिया रखेगा वो आपके पास होना ही चाहिए, तो ही आप वो टेंडर भर पाएँगे। यदि आपके पास इसमें आपको चार नॉर्म्स दे दिए कि आपके पास एक्सपीरियंस दो साल का होना चाहिए, और कुछ बोल दिया आईएसओ जो प्रोडक्ट होगा उसका आईएसओ का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब मान लीजिए आपके पास सिर्फ आईटीआर है, एक्सपीरियंस और आईएसओ नहीं है, तो आप इस टेंडर के लिए एलिजिबल नहीं हो, आप ये टेंडर नहीं भर सकते। ऐसा डायरेक्ट परचेज में नहीं होता, डायरेक्ट परचेज में आप भर सकते, कोई भी चीज आपको ऑर्डर मिल सकता है। यहाँ पे इस टेंडर में जो भी नॉर्म्स बताया जाएगा, जो भी टेंडर के नॉर्म्स रहेंगे, जो डॉक्यूमेंट्स रहेगा, एलिजिबल क्राइटेरिया, वो सभी चीजें आपके पास होने चाहिए।
तो आप उस टेंडर के लिए एलिजिबल हो, नहीं तो उस टेंडर के लिए आप एलिजिबल नहीं हो। ये अरेंज करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। या फिर आप बोलेंगे सर फिर मैं तो कोई भी बिड नहीं भर सकता हूँ। जनरली आप ऐसे यदि आप बिल्कुल नए हैं तो आप जनरली 80-90% टेंडर नहीं भर पाएंगे। पहले आपको स्टार्टिंग डायरेक्ट परचेज से करना पड़ेगा। डायरेक्ट परचेज में ऑर्डर मिलना चालू हो जाएगा, आपका टर्नओवर बढ़ जाएगा, फिर आप बिड में आराम से आ सकते हो। या फिर बहुत सारे टेंडर ऐसे भी निकलते हैं जिसमें कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगा जाता, वैसे टेंडर में आप फिर एलिजिबल होंगे। इन शॉर्ट एलिजिबल का कोई है, यदि आप उसके लिए एलिजिबल हो तो आप भर सकते हो, एलिजिबल नहीं है तो टेंडर में आप उस टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। अब इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, जब टेंडर कोई खुलता है तो दो रोड टाइप में होता है, एक को बोलते हैं टेक्निकल और दूसरा बोलते हैं फाइनेंस। टेक्निकल राउंड, ये जो डॉक्यूमेंट्स का पार्ट है इसको हम लोग बोलते हैं टेक्निकल राउंड। तो टेंडर में दो राउंड होके गुजरना पड़ता है, पहला टेक्निकल और फिर फाइनेंस। जो लोग टेक्निकल, जिनका डॉक्यूमेंट सही होगा, वो जो टेक्निकल में क्वालिफाई होगा वही फाइनेंस राउंड में एंट्री करेगा। और फिर फाइनेंस राउंड में जितने लोग आएंगे उसमें से जो सबसे कम प्राइस देगा उसको वर्क ऑर्डर मिल जाएगा, वो एल वन हो जाएगा, जिसको हम लोग लोएस्ट वन बोलते हैं। ये है टेंडर के नॉर्म्स। बोलिए, किसी को कुछ पूछना है यहां तक में कोई डाउट्स है तो बताइए।
हेलो
हाँ सैमसंग,
सर, ये डाउट ये जो आपने बोला कि पहले आप डायरेक्ट परचेस करेंगे तब हम बिड के लिए एप्लीकेबल होंगे, तो let suppose उसने
हाँ मैं ऐसा नहीं बोला, दोनों परचेज अलग अलग है।
नहीं, आपने जैसे बोला ना कि शुरुआत की आपकी फर्म है, अब मान लीजिए दस लाख उसने टर्नओवर मांगा तो वो दस लाख जेम का ही टर्नओवर होना चाहिए कि फर्म का टर्नओवर?
नहीं नहीं नहीं, आपका फर्म का टर्नओवर।
ओके सर, ठीक।
मेन यहाँ पे आप लोग जो लोग भी जनरली फंसता है वो एक्सपीरियंस में फंसता है। एक्सपीरियंस यहाँ पे प्राइवेट कंपनी का नहीं चलता। हाँ, आप पहले यदि गवर्नमेंट के साथ काम किए हो तो जेम का ही एक्सपीरियंस लगेगा, ऐसा नहीं है। पहले यदि आपने कोई दूसरे भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ काम किया हो जब जेम नहीं था, या ई प्रोक्योरमेंट से ऑर्डर मिला है या ऑफलाइन मोड में ऑर्डर मिला है तो भी चल जाएगा, पर आपके पास उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए। मतलब पहले का काम किया हुआ वर्क ऑर्डर होना चाहिए, वर्क ऑर्डर भी सिमिलर कैटेगरी का होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे नॉर्म्स हैं जो हम लोग आगे डिटेल्स में इसका डिस्कशन बीड के लेक्चर में करेंगे। मोहसिन खान,
सर जैसे एक्सपीरियंस किसी किसी वर्ड में एक्सपीरियंस नहीं मांगा होता है पर आईएसओ सर्टिफिकेट मांगा होता है तो आईएसओ सर्टिफिकेट फिर आप
हाँ सर, मेरा कंसर्न वो नहीं, मेरा कंसर्न है कि जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगा जाएगा वो सभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। जितने भी डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं, बीस बीस मांगा है तो बीस के बीस होने चाहिए, पचास मांगा है तो पचास के पचास होना चाहिए। अब पचास में फोर्टी नाइन है, एक नहीं है, तो आप डिस्क्वालीफाई हो सकते हो।
हेलो
ये कौन डिमांड करेगा? बायर।
हेलो।
सप्लायर करना, सप्लाई करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना। पाटिल सर, शिवाजी पाटिल
हाँ अ, सर मुझे एल वन आने के लिए अपना अ, ये पॉइंट एक आप अ, बता दीजिए सबको कि एल वन आने के लिए ज्यादा से ज्यादा हम कौन सा ट्राई करें और क्या ट्राई करना पड़ेगा सर?
बोलिए। एल वन आने के लिए ऐसा नहीं है, एल वन आने के लिए आपको एल वन में अपना प्रोडक्ट बैठाना पड़ता है, जो हम लोग एल वन के लेक्चर में कवर करेंगे।
क्या सर?
जो हम लोग एल वन के लेक्चर में कवर करेंगे, बायर का जब लेक्चर चालू होगा कब कवर करेंगे कि आपका प्रोडक्ट आपको बैठाना कैसे है।
ठीक है चलिए okay okay sir yes yes ठीक है, थैंक यू सर, ओके.
बोलिए नेक्स्ट, कुछ पूछना है यहाँ तक में और?
हेलो।
हाँ बोलिए निकिता मैडम।
हाँ अ, सर ये जो आपने बोला ना वर्क एक्सपीरियंस, तो वर्क एक्सपीरियंस ये अ, मतलब लाइक ये जैसे प्राइवेट सेक्टर नहीं है, गवर्नमेंट के रिलेटेड ही जो पास्ट में किया वही उसका वर्क एक्सपीरियंस रिक्वायर है।
हाँ वही, बराबर वही
ओके, मतलब जो पास्ट में आपने कोई गवर्नमेंट फर्म के साथ वगैरह किया तो वो उसको बताना।
जो भी काम किया है। हाँ हाँ
Fine, thank you.
ठीक है, तो ये बीड के कुछ नॉर्म्स थे, और भी बीड के नॉर्म्स है, ये सभी चीजें हम लोग ओवरव्यू चल रहे हैं, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके हम आपको हर एक पॉइंट बता रहे हैं। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं, पीबीपी, इसको बोलते हैं पुश बटन प्रोक्योरमेंट। जनरली इससे ज्यादातर परचेज नहीं होता है। अब बताओ परचेज नहीं होने का रीजन क्या है, क्या वजह है जिससे परचेज नहीं होता? ज्यादातर ऑर्डर इसमें बहुत कम ऑर्डर निकलते हैं, नहीं के बराबर। पहले तो इसकी लिमिट कितनी है? इसकी लिमिट है फाइव लाख। लिमिट कितना है? पांच लाख। पांच लाख। इसलिए यहाँ पे ऑर्डर नहीं मिलते हैं, क्योंकि इसमें ऐसा नहीं कि नहीं रहता है, पर इसमें कम होता है। कम होने का वजह एक ही है, ये एक ऐसा जगह है, इसलिए इसका नाम भी बहुत कम लोग सुने होते हैं कि पीबीपी बहुत सारे लोगों के लिए नजर नया बात है, पुश बटन प्रोक्योरमेंट, और मैक्सिमम लोग पार्टिसिपेट ही नहीं करते पीबीपी में। इसका पीछे का भी रीजन एक ही है, रीजन ये है कि पीबीपी जो है, ये जो पांच लाख का जिसमें लिमिट है, इसमें कोई सेटिंग नहीं होता।
इसमें ऑर्डर जेन्युइन तरीके से ही निकलता है, इसीलिए पीबीपी मार्केट में बहुत कम है। बाकी जो दो प्रोसेस है यहाँ पे हर जगह पे सेटिंग या मैनेज हो सकता है, यहाँ पे मैनेज के कोई चांसेस नहीं। ठीक है, मैं आपको खरीदने का तरीका बता दूंगा बाद में। पीबीपी में पांच लाख का लिमिट है, पहले उसको एल वन बनाना पड़ता है, एल वन बनाने के बाद उनको इनवाइट करना पड़ता है, फिर वो लोग रेट कम कर सकते हैं। और इसकी टाइम ड्यूरेशन रहती है थ्री डेज का, तीन दिन का टाइम मिलता है। और इसमें सिर्फ आपको रेट कोट करना होता है, इसमें भी कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह एलिजिबल क्राइटेरिया नहीं डिसाइड होता है, सिर्फ आपको आपका रेट कोट करना पड़ता है। रेट फिर जिनका बेस्ट आएगा ऑर्डर उसको चला जाएगा। और रेट कोट करने के लिए टाइम जो मिलता है सेलर को वो है थ्री डेज का, तीन दिन का। हाँ मोहसिन खान बोलिए।
मतलब सर ये पीबीपी भी जो नए सेलर है जैसे हम लोग हम हम लोग इस पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
हाँ आप कर सकते हो, आप तो कहीं पर भी कर सकते हो, पर ये एक आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा।
बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और सर ये जो पीबीपी का रहेगा तो ये जैसे मैं एमपी से बिलोंग करता हूँ तो इसमें फिल्टर लगा के मैं अपनी एमपी का बिड सर्च कर सकता हूँ या ऑल ओवर इंडिया का?
पीबीपी ऑटोमेटिकली इनवाइट होके आएगा, बायर जब आपको इनवाइट करेगा तो आपके पोर्टल में दिखेगा आपको। और PBP item maximum Q two category में, सभी कैटेगरी में नहीं है, वो आगे बताएंगे आपको डिटेल्स में।
तो बाय पीबीपी तो ये बायर ही डिसाइड करेगा कि वो मुझे इनवाइट कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
चलो हाँ हाँ सर, उसके भी नॉर्म्स अलग अलग है, अब उसके लिए हम डिटेल्स में जब जाएंगे तब मैं आपको सिखाऊंगा, है ना। अभी हर एक चीज के थोड़ा थोड़ा सिखा रहे हैं, पार्ट समझा रहे हैं, सिर्फ थोड़ा बेसिक पार्ट में हम लोग अंदर अंदर नहीं जा रहे, डिटेल जाएंगे तो मैं आपको उसका फिर और भी इसके अंदर जाऊंगा। चलिए ठीक है, तो ये है आपको ऑर्डर मिलने के तीन तरीके जिससे आपको ऑर्डर मिल सकता है, ये तीन अलग-अलग तरीके से। तो अब आपको ऑर्डर मिलने के लिए सबसे पहले ही बात करते हैं, वो है direct purchase. First part, direct purchase, direct purchase. तो डायरेक्ट परचेस का क्या ऑर्डर मुझे मिल जाएगा? मुझे ऑर्डर तब मिलेगा जब प्रोडक्ट मेरा लिस्टिंग होगा। जैसे कि अभी मुझे अभी तक अमेजन से ऑर्डर नहीं मिलता है, आज तक मुझे अमेजन से कभी ऑर्डर ही नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि मैंने अपना यहाँ पे प्रोडक्ट लिस्टिंग ही नहीं किया है। जब मैं अपना प्रोडक्ट यहाँ लिस्ट करूंगा और कोई सप्लायर इसको देखेगा, सेलर मतलब बायर, और फिर वो खरीदेगा तो ऑर्डर मुझे आएगा। तो मुझे ऑर्डर मिलने के चांसेस कब हैं? जब मैं अपना प्रोडक्ट, जैसे यहाँ पे किसी ने अपना प्रोडक्ट लिस्ट किया है, ऐसे अपना प्रोडक्ट हम यहाँ पे लिस्ट करेंगे।
तो प्रोडक्ट लिस्ट करना समझना चाहिए। लिस्ट करेंगे तो ऑर्डर मिलेगा, लिस्ट नहीं करेंगे तो ऑर्डर नहीं मिलेगा। तो लिस्ट कैसे कर सकते हैं? लिस्ट करने के आपके तीन तरीके हैं। क्या क्या? पहले को बोलते हैं पेयर करना, दूसरा है क्लोन और थर्ड है न्यू। जब कोई प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है और हम वही प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं, सेम टू सेम वही वाला, तो पेयर। जैसे कि मान लीजिए मार्केट में ये वाला एक प्रोडक्ट है अनब्रांडेड का ही। जब किसी का ब्रांड नहीं होता तो हम उसको अनब्रांडेड बोलते हैं। ये एक प्रोडक्ट है या कोई भी एक प्रोडक्ट ले लेते हैं, जैसे कि मोबाइल। आप लोग को सबसे अच्छा समझ में आएगा, स्मार्टफोन बोलते हैं यहाँ पे। इसका कैटेगरी भी पता होना चाहिए आपको, है ना, क्या बोलते हैं किसको, स्मार्टफोन। जैसे जैसे जेम पे काम करोगे इसका आइडिया आपको आते रहेगा। हम्म, ये स्पेस देना पड़ेगा फिर, स्मार्टफोन है ना, देखो ये रहा स्मार्टफोन, स्मार्टफोन रहा। अब मैं कोई प्रोडक्ट बेचना चाहता हूँ, जैसे कि ये सैमसंग का ही, इसका मॉडल नंबर क्या है, A zero three. A zero three वाला जो मॉडल नंबर है, ये प्रोडक्ट मेरे पास भी है, मैं भी इसको बेचना चाहता हूँ। अब जेम पे कोई बेच रहा है और मैं भी बेचना चाहता हूँ, तो मैं इस प्रोडक्ट को, ये जो प्रोडक्ट है इसको मेरे प्रोफाइल में पूरा का पूरा प्रोडक्ट ही कॉपी कर लूंगा। जब ये कोई प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है और यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है और उसी प्रोडक्ट को अपने प्रोफाइल में कॉपी कर लोगे, इस प्रोसेस को हम लोग यहाँ पे पेयर करना बोलते हैं। मतलब यही वाला प्रोडक्ट आपके प्रोफाइल में लिस्ट हो जाएगा। जब ये प्रोसेस करते हैं तो इसको हम लोग पेयर बोलते हैं। पर पेयर में भी एक रूल है कि पेयर में ऑर्डर उसको ही मिलता है जिसका रेट सबसे बेस्ट होगा। सेकंड पार्ट है क्लोन। अब क्लोन किसको बोलते हैं? अब मार्केट में मान लो ये सैमसंग ब्रांड का एक प्रोडक्ट है, इसके कुछ स्पेसिफिकेशन है। स्पेसिफिकेशन किसको बोलते हैं? नीचे, इसको हम लोग स्पेसिफिकेशन बोलते हैं। मतलब रैम कितना है, इंटरनल स्टोरेज कितना है, एक्सपेंड कितना होगा, प्रोसेसर कैसा है, स्पीड कैसा है ना, डिस्प्ले कितना इंच का है, ये जो डिटेल्स है इसको हम लोग स्पेसिफिकेशन बोलते हैं। जब मैं कोई प्रोडक्ट का सिर्फ स्पेसिफिकेशन को मेरे प्रोफाइल में, मेरे प्रोडक्ट में कॉपी करूंगा, सिर्फ स्पेसिफिकेशन, तब मेरा ब्रांड अलग होगा, मेरा फोटो अलग होगा, मेरा प्राइस अलग होगा। इसको हम लोग बोलेंगे क्लोन करना। क्लोन मतलब सिर्फ स्पेसिफिकेशन को कॉपी कर लेना। और नया, जब मुझे प्रोडक्ट मेरे अपने तरीके से मेरा स्मार्टफोन डालना है, अब मुझे मार्केट के प्रोडक्ट से लेना देना नहीं है, ऐसे कंडीशन में हम लोग नए तरीके से प्रोडक्ट लिस्ट करेंगे।
फिर से रिपीट करता हूं तीनों। जब कोई प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है, वही प्रोडक्ट को आप भी बेचना चाहते हो तो पेयर। क्लोन, जब कोई प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन आप कोई दूसरे ब्रांड में कॉपी करना चाहते हो, जैसे ये सैमसंग का ब्रांड है, अब मोटो का एक मोबाइल फोन आया पर सेम स्पेसिफिकेशन के साथ, या फिर इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस है, तो हम इस प्रोडक्ट को के स्पेसिफिकेशन को यदि कॉपी करना चाहते हैं तो उसको क्लोन, और यदि मुझे अपने नए तरीके से मेरा प्रोडक्ट डालना है तो न्यू। तो मैं यहाँ पे तीन अलग-अलग तरीके से प्रोडक्ट हमारे प्रोफाइल में लिस्ट कर सकते हैं। पेयर में और एक लिस्टिंग करने का टाइम, पेयर में प्रोडक्ट लिस्टिंग करने का जो टाइम है वो 10 मिनट से लेके 6 घंटे तक का है टाइम। मतलब अप्रूवल कितने टाइम में मिलेगा? हमने ये प्रोडक्ट मेरे प्रोफाइल में कॉपी कर लिया तो क्या तुरंत मुझे ऑर्डर मिल सकता है? नहीं, मिनिमम 10 मिनट, मैक्सिमम 6 घंटे के बाद आपको ऑर्डर मिलेगा, 6 घंटे के अंदर। क्लोन में 2 दिन, क्लोन का जो टाइम है वो कितना है? क्लोन और नया का दोनों का टाइम है 2 टू 7 डेज। 2 दिन से लेके 7 दिन आपका प्रोडक्ट लिस्टिंग होने के लिए टाइम लगेगा। पेयर में 10 मिनट से 6 घंटा और क्लोन और नया में 2 दिन से लेके 7 दिन का टाइम ड्यूरेशन लगेगा। मतलब अभी आपने कोई प्रोडक्ट क्लोन किया या नया डाला तो मिनिमम 2 दिन, मैक्सिमम 7 दिन। बोलिए कुछ डाउट्स है इसमें, पेयर या क्लोन में या नया में?
सर एक बार ये प्रोडक्ट कैसे अपलोड करेंगे ये थोड़ा बताइएगा प्लीज।
सर अभी हम लोगों ने क्लास मैंने क्या बोला, आज की क्लास में हर एक टॉपिक्स कवर करेंगे थोड़ा थोड़ा, सिर्फ इंट्रोडक्शन। कल से हमारा प्रॉपर क्लास चालू होगा एक एक करके। आज हम हर एक टॉपिक्स को टच कर रहे हैं, क्या क्या पढ़ाएंगे और उसमें क्या क्या होता है, एक थोड़ा थोड़ा आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, कोई भी चीज आज सिखा नहीं रहा हूँ। कल से फिर प्रॉपर वे से एकदम यही सब चीजें एक एक करके सिखाऊंगा।
सर न्यू प्रोडक्ट में कितना समय लगेगा अप्रूवल के लिए?
2 से 7 दिन, यदि आप ओईएम हो तो 6 घंटे के अंदर, है ना। प्रोडक्ट जनरली 2 लोग बेचते हैं, कौन? एक रीसेलर, एक ओईएम। यदि मैं किसी से खरीद के बेच रहा हूं तो रीसेलर, मैं खुद मैन्युफैक्चरर हूं तो मैं ओईएम। ये कहाँ पता चलता है? यहीं पर देखो, इसमें सोल्ड बाय क्या है? रीसेलर। यदि ये प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चरर करता है वो खुद बेच रहा है तो यहाँ पे ओईएम बोल के आ जाए। जैसे देखो एक कॉम्पैक्ट वाला, ये खुद जो मैन्युफैक्चरिंग कम है वो कर रहा है, वही बेच रहा है, तो इसके सामने क्या आ गया? ओईएम। तो यदि ये खुद अपना प्रोडक्ट खुद लिस्ट कर रहा है नया, तो इसको 6 घंटा ही लगेगा मैक्सिमम। पर मैं एज ए रीसेलर यदि ये वाला प्रोडक्ट डालना चाहता हूं तो 2 से 7 दिन।
और कुछ किसी को पूछना है?
सर ये प्रैक्टिकल में ही एग्जैक्टली पता चलेगा because अभी तो ऐसे it is all over the head.
हाँ मैडम, अभी इस- इसीलिए आपको ओवर द हेड जाने के लिए ही बता रहा हूँ कि आपको एटलीस्ट यूज टू हो जाओ मेरे बातें से, और थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन पता चल जाए। नहीं तो हम लोग जिस दिन लेक्चर लेने के लिए जाएँगे उस दिन हमको ये सब बताते रहूँगा तो क्या होगा कि सब वर्ड आपके लिए नया हो जाएगा और फिर आपको समझने के लिए थोड़ा दिक्कत हो जाता है। और यहाँ पे क्या होता है, कुछ लोगों को बहुत ज्यादा पता, कुछ पता होता है जेम पे, कुछ लोग बिल्कुल नए हैं। तो आज का जो प्लेटफॉर्म होता है वहाँ पे हम सबको एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे लेके भी आ जाते हैं, ताकि जिन लोग को कुछ पता है, जैसे खान सर को थोड़े कुछ पता है तो खान सर आगे का पूछ रहे हैं, वो एकदम अंदर के डिटेल्स में घुस जा रहे हैं, तो उनको पता चल जाएगा कि हम अंदर के डिटेल्स में कहाँ तक क्या बताने वाले हैं। तो ये
Sir but OEM is only needed for the manufacturer no otherwise अगर हम रीसेलर के तौर पे अ, किसी चीज को लिस्ट करते हैं टेंडर में बिड में तो we don't have to give any OEM number no.
yes हम्म, हम्म। नहीं सर, आपको ये ऑथराइजेशन लग सकता है, वो depend upon tender terms and conditions.
Okay.
ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे प्रोडक्ट लिस्टिंग करने के तरीके के बारे में। अब प्रोडक्ट लिस्ट हो गया, अब प्रोडक्ट लिस्ट करने के भी कुछ नॉर्म्स हैं। वो क्या नॉर्म्स है? एक नॉर्म्स ये है, जो प्रोडक्ट का एमआरपी है इससे आपको दस परसेंट डिस्काउंट देना ही पड़ता है। जो एमआरपी है इससे जेम पे दस परसेंट डिस्काउंट देना ही पड़ेगा। कोई भी प्रोडक्ट देखो, मिनिमम दस परसेंट डिस्काउंट के साथ है। ज्यादा दे सकते हो, बीस, पचास, सौ, सौ नहीं, नाइन्टी नाइन परसेंट तक डिस्काउंट दे सकते हो, पर दस परसेंट मिनिमम डिस्काउंट देना ही पड़ेगा। ये रूल है, एक रूल हो गया। दूसरा, और भी लिस्टिंग करने के कुछ रूल्स हैं। लिस्टिंग करने के लिए क्या रूल? देखो अभी जैसे आपने स्मार्टफोन डाला तो इसके सामने लिखा आ रहा है क्यू टू कैटेगरी। ऐसे आपको हर प्रोडक्ट के सामने कुछ ना कुछ कैटेगरी लेके आ जाएगा। जैसे स्मार्ट बोल के हम सर्च कर देते हैं। अब देखो स्मार्ट, स्मार्ट बिन क्यू थ्री में, स्मार्टफोन क्यू टू में, बुक्स क्यू फोर में, स्मार्ट रैक क्यू थ्री में, टेलीविजन क्यू टू में है, स्मार्ट कार्ड प्रिंटर क्यू टू में है। तो यहाँ पे देखो आपको अलग अलग नजर आ रहे हैं, कोई क्यू टू में, कोई क्यू थ्री में, कोई क्यू फोर में, कोई क्यू वन में, कुछ क्यू सिक्स में नजर आएँगे। क्यू फाइव जनरली बंद हो गया, क्यू सिक्स में नहीं है, क्यू फाइव नहीं है, ओडीओपी बोलते हैं इसको। ओडीओपी जो है इसको बोलते हैं वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। ये सब क्यू सिक्स में है।
ठीक है, तो ऐसे कुछ चीजें हैं जो आपको अलग-अलग कैटेगरीज में, तो ये जो है इसके कुछ रूल्स है। अब यदि प्रोडक्ट आपका Q6 में है तो इसके रूल्स अलग है, Q1 में है तो उसके रूल्स अलग है, Q2 में है तो रूल्स अलग है। तो ये लिस्टेड, ये डिसाइड किसने किया है? अब डस्टबिन किसमें होगा, Q1 में होगा क्या या Q4 में होगा, Q3 में होगा, Q4 में होगा, ये कौन डिसाइड करेगा?
Q
तो ये जेम के तरफ से डिसाइडेड है।
बाय।
ये कौन डिसाइड करता है? जेम। तो हर एक कैटेगरी को जेम डिसाइड करता है और ये कैटेगरी बदलते भी है। आज आपको डस्टबिन हो सकता है कि Q4 में दिख रहा है, वो Q3 में चला जाएगा, Q2 में भी जा सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल को लेते हैं चेयर, या सबसे एग्जाम्पल लेते हैं जो सबसे ज्यादा घुमा है, उसको बोलते हैं कॉपियर पेपर। मतलब मैंने अभी तक इसको हर कैटेगरी में देख लिया। प्लेन कॉपियर पेपर जो अभी Q4 में है, इसको मैंने तीनों कैटेगरी में घूमते हुए देख लिया दो साल के अंदर। ये Q2 में भी था, Q3 में भी था और Q4 में। जब ये लिस्ट हुआ था तो Q3 में था, बाद में इसको Q2 में शिफ्ट कर दिया गया और अभी ये Q4 में है। तो हम ये नहीं बोल सकते कि कौन सा कैटेगरी ये बदल भी सकता है। तो बदल गए तो इसके रूल्स बदल जाएंगे। Q2 होंगे तो Q2 का रूल्स चालू हो जाएगा, Q3 हुआ तो Q3 का रूल चालू हो जाएगा, Q4 में गया तो Q4 के रूल्स चालू हो जाएंगे। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं सबके रूल्स क्या है। हम यहाँ पे Q1 का रूल्स सबसे पहले समझेंगे। Q1 में सिर्फ OEM ही अपना पार्टिसिपेट कर सकता, मतलब रीसेलर को एंट्री नहीं है। जैसे कि इसमें है पूरे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री Q1 में, कार्स, इलेक्ट्रिक कार्स, एम्बुलेंस, ये सभी Q1 category में। इसमें रीसेलर नजर नहीं आएगा, सिर्फ OEM ही नजर आएगा। सेलर में OEM, कहीं आपको रीसेलर नजर नहीं आएगा। जो भी Q1 के कैटेगरी होंगे इसमें आपको रीसेलर नजर नहीं आएगा। पर क्या ऑटोमोबाइल ही Q1 में है? नहीं बोल सकते। कल डस्टबिन को उठा के Q1 में डाल सकता है, तो Q1 के रूल चालू हो जाएंगे, रीसेलर डस्टबिन नहीं बेच पाएगा। तो जब जैसा रूल आएगा उसके हिसाब से आपको काम करना है। तो ये है Q1 के रूल। Q2 का रूल क्या है? जनरली Q2 में क्या है? Q2 में पूरे IT के प्रोडक्ट, जैसे कि desktop, laptop, projector, printer, CCTV Q2 में। बड़े इलेक्ट्रॉनिक्स, रेफ्रिजरेटर, टीवी, क्यू टू में, एसी क्यू टू में। मेडिकल, जो लोग मेडिकल में काम करते हैं, मेडिकल मतलब हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ काम करते हैं या मेडिकल के प्रोडक्ट है, उनके 80% से ज्यादा प्रोडक्ट क्यू टू में मेडिकल वाले के, मोर देन 80%। और जो 20% बच गए वो भी 6 महीने में क्यू टू में चला जाएगा। ये सब प्रोडक्ट क्यू टू कैटेगरी में, जैसे कि हम लोग एग्जांपल के तौर पे देखते हैं डेस्कटॉप, देखो डेस्कटॉप कंप्यूटर क्यू टू में है, और एक ये ए ए के डेस्कटॉप कंप्यूटर जो क्यू थ्री में, इसमें कोई प्रोडक्ट लिस्ट नहीं है, नहीं तो ये कैटेगरी है। प्रोसेसर, सिर्फ प्रोसेसर चाहिए तो क्यू थ्री में है, पर पूरे डेस्कटॉप चाहिए तो क्यू टू में, डेस्कटॉप कैलकुलेटर क्यू फोर में, ऐसे आपको अलग-अलग चीजें मिल जाता है। ठीक है, द थिन कंप्यूटर क्यू टू में, तो यहाँ पे आपको इस तरीके से पता चलेगा। तो जो प्रोडक्ट क्यू टू में है उसके रूल्स क्या है? रूल्स ये है, यहाँ पे आप कोई भी प्रोडक्ट विदाउट ऑथराइजेशन नहीं बेच सकते, आपके लिए ऑथराइजेशन मस्ट है। विदाउट ऑथराइजेशन यहाँ कोई भी प्रोडक्ट नहीं बेच सकते, ऑथराइजेशन मस्ट है क्यू टू कैटेगरी में। जैसे कि एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग इसका। अब हम बात करते हैं
Sir authorization as in OEM जो मैन्युफैक्चरर है उससे आप परमिशन लेके ऑथराइजेशन कोड डालते हो, that is authorization.
Authorization, yes.
Okay.
जैसे कि हम लोग अभी, जैसे मैंने, मेरे पास कुछ चीजों का ऑथराइजेशन है, जैसे कि एग्जांपल के लेते हैं इंटरैक्टिव पैनल। पता है क्या इंटरैक्टिव पैनल आप लोगों को, जो हम लोग डिजिटल बोर्ड भी
Yes sir.
है ना, ऐसे कंप्यूटर की तरह इसमें हम लिख सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, है ना। आप लोग यूट्यूब वगैरह में बहुत सारे देखो यूट्यूबर्स को देखे होंगे, या फिर क्लासरूम्स में भी अभी काफी यूज हो रहा है। इसको इंटरैक्टिव पैनल्स बोलते हैं। अब देखो ये प्रोडक्ट हम बेचने की कोशिश करते हैं लॉग इन करके, तो मुझे यहाँ पे देखो सेल दिस आइटम का ऑप्शन नहीं आ रहा है, बट मेरे पास ऑथराइजेशन है कौन से ब्रांड का, एलजी का, एलजी का। अब मैं एलजी के कोई भी प्रोडक्ट बेच सकता हूँ, जो बोलेंगे आप, उसमें मुझे सेल दिस आइटम का ऑप्शन आएगा। क्यों आ रहा है मुझे? दूसरे ब्रांड में नहीं आ रहा है, पर एलजी में आ गया, इसलिए कि एलजी का ऑथराइजेशन मेरे पास है।
सेम डेस्कटॉप कंप्यूटर में, लैपटॉप में, लैपटॉप नोटबुक। हम लेते हैं सबसे पहला एचपी के। इसमें मेरे पास सेल दिस आइटम नहीं आ रहा क्योंकि एचपी का ऑथराइजेशन नहीं है मेरे पास, बट एसर के है, यही एसर का ले लो, इसमें मुझे सेल दिस आइटम आएगा क्योंकि इसके ऑथराइजेशन मेरे पास है। तो ये Q2 कैटेगरी में होगा, जिसका ऑथराइजेशन आपके पास है वो प्रोडक्ट आप बेच पाएंगे, जिसका ऑथराइजेशन आपके पास नहीं है वो प्रोडक्ट आप नहीं सेल कर पाएंगे। सिंपल है। Q2 कैटेगरी में यदि आपको आपका प्रोडक्ट सेल करना है तो ऑथराइजेशन लगेगा ही लगेगा, ये मस्ट है। विदाउट ऑथराइजेशन Q2 कैटेगरी का कोई भी प्रोडक्ट सेल नहीं कर पाएंगे। ये Q2। और Q2 प्रोडक्ट सर प्लीज फिर से एक ही मत कीजिए, मेरा कंसर्न एक ही है कि प्लीज हैंड रेज करके पूछिए, है ना, या फिर मेरे लेक्चर खत्म होने का वेट कीजिए।
ऑथराइजेशन कैसे मिलेगा सर?
ऑथराइजेशन आपको जैसे कि डिस्ट्रीब्यूटर मिलता है, डीलरशिप मिलता है, आप कोई डिस्ट्रीब्यूटर डायरेक्ट कंपनी को मेल कीजिए, उनके वेबसाइट में जाइए, उनको मेल कीजिए, उनसे बात कीजिए, वो आपको दे सकते हैं। या फिर आपके जो नए नियर बाय डिस्ट्रीब्यूटर है आप उनसे मांग सकते हो कि मुझे ऑथराइजेशन चाहिए। या फिर मार्केट में बहुत सारे लोग सेल भी करते हैं, आप उनसे भी कुछ लिमिटेड टाइम के लिए खरीद भी सकते हो। तो ऐसे आपको अलग, आपके पास ऑथराइजेशन मस्ट है, लगेगा आपको जहां से भी चाहिए। आपको Q2 में बेचना है तो ऑथराइजेशन लेके आना पड़ेगा।
Okay sir.
तो सर
बोलिए।
सर एक क्वेरी है कि अ, जैसे क्यूटी कैटेगरी में का कोई आइटम है और वो पाँच लाख से नीचे है तो क्या उसके लिए ऑथराइजेशन रिक्वायर्ड पड़ेगा?
हम्म। Q2 कैटेगरी में आपको बेचना है तो ऑथराइजेशन मस्ट है,
चाहे वो बिलो फाइव लैक्स हो।
कैसा भी, 5 लाख हो, 10 लाख हो, 50 लाख हो, विदाउट ऑथराइजेशन आप Q2 प्रोडक्ट नहीं सेल कर सकते।
Okay sir.
ठीक है, तो ये Q2 के रूल्स है। अब आते हैं Q3 के रूल्स। अब Q3 में जैसे कि मैक्सिमम सबसे ज्यादा प्रोडक्ट Q3 में, कोई भी चीज ले लेते हैं Q3 में कॉमन आइटम। अमित सर बोलिए क्या ले लो product?
Table sir, furniture item.
Furniture item, okay. तो फर्नीचर आइटम में जैसे हो गया चेयर, अब चेयर में रिवॉल्विंग चेयर क्यू टू में है, जो व्हील वाला चेयर है, विदाउट व्हील वाला चेयर क्यू थ्री में, ऑफिस चेयर क्यू थ्री में और रिवॉल्विंग चेयर क्यू टू में। तो ऑफिस चेयर ले लेता हूँ, ऑर्डर बाकी सभी चेयर क्यू थ्री में, फर्नीचर पूरा क्यू थ्री में, रिवॉल्विंग चेयर छोड़ के, उसको अभी अभी डाला गया दो महीना पहले, दो तीन महीना हो गया, नवंबर में क्यू टू में गया। तो ये देखो ये है, है ना, क्यू थ्री में। अब क्यू थ्री के रूल्स क्या है? क्या मैं अभी हर एक प्रोडक्ट बेच सकता हूं? अब भी मैं बोलूंगा नहीं। क्यू थ्री में आप बेच सकते हो। क्यू टू में कैसा था, विदाउट ऑथराइजेशन बेच ही नहीं सकते, पर क्यू थ्री में ऐसा नहीं। क्यू थ्री में आप बेच सकते हो, पर हर एक ब्रांड का प्रोडक्ट नहीं बेच सकते। ऐसा नहीं है कि क्यू थ्री में आपको एंट्री ही नहीं है, एंट्री है, पर डिपेंड अपॉन ब्रांड। अब आपके पास ब्रांड का फिल्टर है, जैसे सी आर एन क्राफ्ट, तो इसका एक प्रोडक्ट आप खोल लीजिए नया टैब में, इसमें क्या आ रहा है, ओईएम वेरीफाइड आ रहा है। अब सी आर एन क्राफ्ट का कोई भी प्रोडक्ट आप बेच नहीं सकते, सेल नहीं कर सकते without authorization. Without authorization, with authorization तो बेच पाओगे। क्यों? क्योंकि इसमें ओईएम वेरीफाइड है। अब दूसरा कोई ब्रांड ले लेते, ब्रांड मेरे नोन ब्रांड्स, देखो कितने सारे ब्रांड लिस्टेड है यहाँ पे, इतने सारे। वर्ड शायद ये विदाउट ऑथराइजेशन वाला है, ये भी वेरीफाइड है। ये ब्रांड का भी प्रोडक्ट आप नहीं बेच सकते। बहुत सारे ब्रांड है, हमें उतना डिटेल्स नहीं पता, नहीं तो आपको बहुत सारे ऐसे ब्रांड मिल जाएंगे जिसका आप बेच सकते हो, चेक भी कर सकते हो। जायसवाल, जेडी चेक कर सकते हो, आपको चेक करना पड़ेगा कि क्या मैं जायसवाल ब्रांड का प्रोडक्ट बेच सकता हूँ, ये नॉट वेरीफाइड है। तो ये इस ब्रांड का जितने भी प्रोडक्ट है आप विदाउट ऑथराइजेशन बेच सकते हो, क्योंकि ये नॉट वेरीफाइड है। सेम जायसवाल के बाद मान लीजिए कोई भी ले लीजिए, जेडीएफसी एक ब्रांड है, इसका कोई भी एक प्रोडक्ट खोल के देख लेना है, OEM not verified. JDFC brand के कोई भी प्रोडक्ट आप बेच सकते हो, जितने भी प्रोडक्ट है सब के सब, किसी के लिए आपको ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो क्यू थ्री कैटेगरी में आप प्रोडक्ट बेच सकते हो, डिपेंड अपॉन ब्रांड। जो ब्रांड में ओईएम वेरीफाइड रहेगा उसको विथ ऑथराइजेशन बेचना पड़ेगा, और जिस ब्रांड में ओईएम नॉट वेरीफाइड रहेगा उस प्रोडक्ट को आप बेच सकते हो विदाउट ऑथराइजेशन। क्लियर है क्यू थ्री कैटेगरी? कोई डाउट्स है?
सर इसको बेचेंगे कैसे, कहाँ से उठाएँगे इस सामान को?
मैडम
हमने जिंदल का डाल दिया, where can we pick this Jindal का चेयर फ्रॉम?
वो आप सेल कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए, आप यदि सेल कर रहे हो तो आपको फिर पता करना पड़ेगा ना। बिजनेस करना आपको है तो आप सेल, हम आपको बता सकते हैं सेल कहाँ करना है, सेल कैसे करना है, खरीदना कहाँ से है, मार्केट में कहाँ पे ये मिलता अवेलेबल है, तो आप बेचने से पहले सोचिए, मत सेल कीजिए आपको यदि इसके बारे में नहीं पता है। जो पता है वो सेल कीजिए, है ना। आप यदि सेल करेंगे तो आपको पता करना पड़ेगा, अदरवाइज आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है अनब्रांडेड। अब आप कोई भी प्रोडक्ट बेच दो, अनब्रांडेड मतलब जिसका कोई ब्रांड नहीं, अब आप कुछ भी दे सकते हो अनब्रांडेड। कहाँ गया अनब्रांडेड? है नहीं, ये रहा, पांच हजार चार सौ नाइन्टी फोर प्रोडक्ट है, बिंदास बेचिए, इसमें कोई ऑथराइजेशन नहीं लगेगा, कुछ नहीं। एमडी तहीर,
सर मैं ये बोल रहा था सर कि अ, जैसे Q one Q two Q three हो गया, वैसे ये we to क्या है?
we to मतलब इसका वर्जन अपडेट हुआ है, पहले वर्जन वन था फिर वर्जन टू हुआ, अपडेट होता है,
इस मतलब व्यू टू वगैरह जो भी है, हाँ इससे कोई फर्क नहीं ना पड़ेगा।
इससे कोई फर्क नहीं, इससे कोई
हम्म, ठीक है sir, thank you sir.
Answer
Sir ये इंक्वायरी था मेरा, ये बिड डॉक्यूमेंट में भी किसी किसी में क्यू टू।
बाद में बात करते हैं क्यू टू के बारे में। आप यदि यहाँ पे क्यू टू के रिलेवेंट पूछ रहे हो या टेंडर के रिलेवेंट पूछ रहे हो तो बाद में बात कीजिए। अब फिलहाल क्यू टू क्यू थ्री के रिगार्डिंग पूछ रहे हैं तो पूछ सकते। सैमसंग सर, सैमसंग है सर, प्लीज कल से नाम से कनेक्ट होने का, नहीं तो मैं आपको अलाउ नहीं करूंगा।
हेलो हेलो सर, मैं पूछ रहा था कि जो Q2 में जैसे हमारे पास ऑथराइजेशन चाहिए होगा बेचने के लिए,
हाँ बोलिए। हाँ
Q3 में भी आप बोल रहे हो कि अगर OEM verified है तो ऑथराइजेशन चाहिए ही चाहिए,
चाहिए ही चाहिए।
तो फिर इधर डिफरेंस फिर क्या रह गया हमारे पास Q2 Q3 में?
आप क्यू टू में कोई भी प्रोडक्ट नहीं बेच सकते, क्यू थ्री में तो आप बेच सकते हो ना कोई एक ब्रांड का प्रोडक्ट। यदि यही सर
लेकिन उसके लिए भी ऑथराइजेशन कोड चाहिए होगा ना?
हर एक ब्रांड को तो नहीं लग रहा है
अच्छा, तो कुछ स्पेसिफिक आइटम्स के लिए बस इसलिए।
स्पेसिफिकेशन नहीं, बहुत सारे हैं अभी अन, अन, अनब्रांडेड में पांच हजार चार सौ नाइन्टी फोर आइटम किसी को बेच सकते हो।
ठीक।
ठीक है, ऐसे बहुत सारे ब्रांड है जैसे मैंने दिखाया, जिसको आपको बेचने के लिए ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर भी जितने ब्रांड दिख रहे हैं अस्सी परसेंट ब्रांड में ऑथराइजेशन नहीं लगेगा, एट्टी परसेंट ब्रांड में, ट्वेंटी परसेंट को ऑथराइजेशन लगेगा। तो आपके पास अस्सी परसेंट प्रोडक्ट आप बेच सकते हो या फिर सिक्सटी सेवेंटी परसेंट प्रोडक्ट बेच सकते हो, थर्टी परसेंट नहीं। पर क्यू टू कैटेगरी में आप सभी प्रोडक्ट कोई भी बेचना है तो ऑथराइजेशन लगेगा। अब आते हैं क्यू फोर। क्यू फोर में, क्यू फोर में पूरे स्टेशनरी क्यू फोर में, या फिर जो भी आप बोलेंगे पेपर, कॉपियर पेपर देखा था हम लोगों ने
Sir ji excuse me, sorry to disturb you. Hello
बाद में सर, है ना, जब कॉल, कॉलेज क्लास चालू कर रहा हूँ तब नहीं, बीच में जब क्वेरी का टाइम है तो आप पूछ सकते हो या फिर हैंड रेज करके छोड़िए। प्लेन कॉपियर पेपर जो क्यू फोर कैटेगरीज में, जो भी क्यू फोर कैटेगरी में होगा, हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे ले रहे हैं। अभी कॉपियर पेपर में आपको कोई ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, चाहे आप ये बेचो या ये बेचो या कोई भी ब्रांड बेचो, वो ओईएम वेरीफाइड हुआ तब भी नहीं। यदि कोई प्रोडक्ट इसमें ओईएम वेरीफाइड है तब भी आपको ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं है। देखो ये ओईएम वेरीफाइड है, फिर भी आप ये वाला product without any authorisation sell कर सकते हो। क्यों? क्योंकि ये क्यू फोर कैटेगरी में है। यदि कोई भी प्रोडक्ट आपका क्यू फोर कैटेगरी से बिलोंग करता है, आप वो product without any authorisation sell कर सकते हो। ठीक है, तो ये क्यू वन से क्यू फोर के रूल्स है। पालस दत्ता, द पालस दत्तो, बोलिए sir. Palas sir please unmute कीजिए, बोलिए।
sir can you hear me?
बोलिए। Yes yes sir, बोलिए।
Hello sir मेरे को मेरे को एक चीज पूछना था।
Yes sir.
ये आपने अभी बताया था ना, जो व्हील वाला रिवॉल्विंग चेयर होता है जिसके लेग्स में व्हील्स रहते हैं, वो क्यू क्यू टू में चला गया, बट क्यू थ्री में ऑफिस ऑफिस चेयर वगैरह है।
हाँ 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 हाँ।
तो अगर हम रिवॉल्विंग चेयर बेचना बेचना चाहते हैं जिसके व्हील वाला है, तो उसको एज ए रीसेलर हम बेच बेच सकते हैं क्या नहीं विदाउट ओईएम?
कौन सा क्यू टू कैटेगरी? मुझे अभी वो नहीं मत बताओ, क्यू टू कैटेगरी का या क्यू थ्री कैटेगरी का, ये बोलिए।
नहीं, आप तो आपने तो बताया था ना अभी जो व्हील वाला चेयर है वो क्यू टू कैटेगरी में चले गए।
मैं वो नहीं बात कर रहा हूँ, हम वो हम अभी वो प्रोडक्ट के बारे में अभी डिस्कशन बंद कर दीजिए, क्योंकि अभी आपको समझ में आ गया। अब आपको बताना है कैटेगरी, कैटेगरी के हिसाब से उसके रूल्स लागू हो जाएँगे।
सर
आप बात क्यू टू कैटेगरी का बात कर रहे हैं या क्यू थ्री कैटेगरी का बात कर रहे हैं?
सर
चाहे
नहीं नहीं, रिवॉल्विंग चेयर मुझे सर मुझे रिवॉल्विंग चेयर अगर बेचना है।
हमें नहीं पता। आप फिर पता करो कि क्या, मुझे वो नहीं पता है कि आप कौन सा चीज पूछ रहे हो। मैं बात कर रहा हूँ क्यू टू, तो आप पहले पता करो कि रिवॉल्विंग चेयर किस कैटेगरी से बिलोंग करता है। क्यू वन में है, क्यू टू में है, क्यू थ्री में है या क्यू फोर में है। पहला
नहीं, अभी आपने बताया था ना क्यू टू में आता है।
क्यू टू में आता है तो क्यू टू के रूल्स लागू होंगे। क्यू टू का रूल्स हमें ये बताता है कि क्यू टू में कोई भी प्रोडक्ट विदाउट ऑथराइजेशन नहीं सेल कर सकता।
अच्छा सर।
ठीक है, ये हुआ पूछने का सही तरीका। अब पूछने का तरीका बदलना पड़ेगा आपको, है ना, धीरे धीरे।
ओके, thank you
खान सर बोलिए,
sir.
Sir Q four में भी बायर ऑथराइजेशन ओ यू एम मांग सकता है क्या?
किसके लिए? डायरेक्ट परचेज के लिए मन नहीं लगेगा,
डायरेक्ट परचेज या बल्क में भी ले रहा है ज़्यादा क्वांटिटी पाँच लाख से ज़्यादा का
डायरेक्ट परचेज के लिए नहीं लगेगा।
वो डायरेक्ट परचेज में नहीं लगेगा और पाँच लाख से ज़्यादा का जैसे रहेगा जो तो क्यू फोर प्रोडक्ट कोई भी हो कोई भी तो बायर उसमें ओ ई एम मांग सकता है कि नहीं मांग सकता?
वो डिपेंड, वो फिर बीड के कंडीशन पे आएगा, वो बीड के कंडीशन पे आएगा। वो बीड रहेगा, बीड के कंडीशन। फिर से आप लोग पूछने का तरीका बदल रहे हो। डायरेक्ट परचेज के लिए नहीं मांगेगा। यदि डायरेक्ट परचेज नहीं है तो बीड में क्या टर्म्स है उसके हिसाब से वो चीजें लागू होंगे। वो सब चीजें आपको आगे के क्लास में कवर करेंगे। बीड के कंडीशन चेक करना क्या है, उसमें क्या-क्या चीजें लगेगा।
ओके।
चलिए, और कुछ पूछना है किसी को यहाँ तक में?
हेलो, आवाज आ रही है सर?
हाँ बोलिए सर।
हाँ सर, मैं ये पूछ रहा था जैसे आपने कहा ना क्यू वन क्यू टू, ये बार बार चेंज होते हैं तो हमें पता कैसे लगेगा कि कब चेंज हुए हैं कब चेंज नहीं हुए हैं ये?
हाँ हाँ, आप ऐसे सर्च करते ही, या फिर आप यदि जेम के बेस जाएँगे डैशबोर्ड में तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन वगैरह आ जाता है, क्या नया अपडेट हुए, न्यू ऑन जेम, यहाँ क्लिक करने का, तो आपको बताते हैं क्या अपडेट हो गए। ठीक है,
ओके सर।
चलिए तो फिर आते हैं नेक्स्ट। क्यू फाइव में जनरली अभी प्रोडक्ट नहीं है। क्यू सिक्स, क्यू सिक्स को बोलते हैं ODOP, one district one product. यह है क्यू सिक्स कैटेगरी। यहाँ पे यदि आप देखेंगे तो यहाँ मिल जाएगा आपको, ये लास्ट वाले में ODOP, one district one product. यहाँ पे वो प्रोडक्ट है जिस डिस्ट्रिक्ट का जो फेमस है, जैसे कि हर एक डिस्ट्रिक्ट का यहाँ देखो मैप दिया है इंडिया में, और किस स्टेट में कितना कैटेगरी फेमस है वो बताया। ऊपर से लेते हैं, लद्दाख में तीन कैटेगरी है, जे एंड के में फिलहाल तो कुछ भी नहीं है, अरुणाचल हिमाचल प्रदेश में छह, छत्तीसगढ़ में जीरो, उत्तराखंड में दस, यूपी में थर्टी थ्री, हरियाणा में थर्टी वन, पंजाब में थर्टी वन, हरियाणा में छह, सॉरी, राजस्थान में बारह, दिल्ली में कुछ भी नहीं है, गुजरात में इलेवन। तो ऐसे आपको यहाँ से पता चलता है। अब इसका डिटेल्स देखना है तो भी देख सकते हैं। बोलो कौन सा स्टेट का लूं?
एमपी, मध्य प्रदेश।
एम। क्या फेमस है आपके यहाँ पे?
उत्तराखंड।
एमपी में क्या फेमस है?
सॉरी
एमपी में फेमस क्या है प्रोडक्ट?
जी।
यहाँ पे बहुत सारे लिस्ट है, चार लिस्ट है। देखो बोलो आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है बताओ?
मेरा सागर।
सागर, सागर, सागर में कुछ तो चीजें फेमस है। सागर, सागर में क्या फेमस है वो देखते हैं। सागर में फार्म इक्विपमेंट फ्रॉम शुगर, ये फेमस है, है ना। तो ये जो प्रोडक्ट का कैटेगरी है ये क्यू सिक्स में आएगा। यदि आपको पूरा एमपी का देखना है यहाँ पे क्लिक कर दो एंड सर्च। पूरे एमपी में हर एक डिस्ट्रिक्ट में क्या क्या कैटेगरी में क्या चीजें फेमस है वो आपको पता चल जाएगा। जैसे यहाँ पे प्रिंट, प्रिंट साड़ी धार में है, भोपाल में जड़ी जरदोसी प्रोडक्ट, क्या है ये प्रोडक्ट देखना है तो यहाँ पे क्लिक करो, इसमें 19 प्रोडक्ट अवेलेबल है। ये, ये यहाँ का फेमस है। तो ऐसे चीजें आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। ये जो होगा ये क्यू सिक्स कैटेगरी में होगा, और ये प्रोडक्ट यदि आप क्लिक करेंगे तो ये हर एक प्रोडक्ट क्यू टू के रूल्स ही लागू होंगे, हर एक प्रोडक्ट ओईएम वेरीफाइड होगा। क्लियर है क्यू सिक्स कैटेगरी? फिर आते हैं, फिर ये हो गया कैटेगरी की बातें। अब है यहाँ पे दो ऑप्शंस, एक रीसेलर और एक ओईएम। यहाँ कौन कौन क्या क्या बेच सकता है एज ए रीसेलर और ओईएम। रीसेलर अभी तक हम जो भी नॉर्म्स बता रहे थे वो रीसेलर के लिए। ओईएम कौन बन सकता है? जो मैन्युफैक्चरर है। यदि मैं कोई प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग करता हूं तो मैं यहाँ पे ओईएम बन सकता हूं।
ठीक है, पर ओईएम सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग करने से ओईएम आप नहीं बन जाओगे, यहाँ जेम पे आपको ओईएम बनना पड़ेगा। तो जेम में जो ओईएम के लिए वेरीफाइड करता है उसका अभी नया आया है राइट्स, है ना। पहले इसको करता था क्यूसीआई, अब ये डिपार्टमेंट बदल दिया है, अब आ गया है नया डिपार्टमेंट राइट्स का। अब ये आ गया राइट्स, है ना, ये डिपार्टमेंट आ गया। अब राइट्स आपको प्रूफ, अब राइट्स को आपको, राइट्स आपका प्रोडक्ट वेरीफाई करेगा कि आप ओईएम हो कि नहीं। यदि उनको लगा कि आप ओईएम हो तो आपको ओईएम पैनल दे दिया जाएगा और फिर आप ओईएम बन जाओगे। ओईएम के लिए दो प्रोसेस होके गुजरना पड़ता है। क्या क्या? ओईएम के लिए जो प्रोसेस है वो है, एक है रीसेलर, एक है रीसेलर, दूसरा सॉरी ओईएम के लिए दो प्रोसेस है, एक है डेस्कटॉप असेसमेंट और दूसरा है वीडियो असेसमेंट। ऐसे दो। डेस्कटॉप असेसमेंट में इस जिस कैटेगरी में आप ओईएम हो उसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है वो सब डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना पड़ेगा। यदि उनको लगा कि आपको ओईएम बनने के लिए जो डॉक्यूमेंट चाहिए वो सब डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो आपको फिर वीडियो असेसमेंट के लिए बोलेगा। वीडियो असेसमेंट में ऑनलाइन वीडियो कॉल से आपका पूरा फैक्ट्री विजिट करेगा और आप जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करते हो उसको भी वेरीफाई करेगा। उनको लगा कि सच में आपका सब कुछ प्रोडक्ट सही है, सब कुछ ओके है, तो आपको ओईएम पैनल दे दिया जाएगा। तो देखो ओईएम पैनल कैसा दिखता है वो भी बताता हूँ। जिम का साइड भी थोड़ा स्लो है और आपको इसकी आदत भी डालनी पड़ेगी धीरे धीरे। खान सर बोलिए।
सर फैक्ट्री होना चाहिए या अगर सर वर्कशॉप है हमारा तो वो भी चल जाएगा?
हाँ हाँ हाँ, वो भी चल जाएगा।
मतलब मशीन वगैरह जैसे इतना ज़्यादा
मशीन वगैरह दिखाना पड़ेगा, जो जो हाँ जो जो उस प्रोडक्ट को बनने के लिए जो लगता है वो आपको दिखाना पड़ेगा ना।
एरिया एरिया ज़्यादा बड़ा भी नहीं, मतलब पाँच हज़ार स्क्वायर फीट भी रहेगा तो भी वो, वो भी चल जाएगा।
नहीं नहीं, छोटा तो भी सौ स्क्वायर फुट में रहा तो भी चलेगा, पर वो अभी वो सब चीज होना चाहिए। अब आरओ प्लांट बना, आप, आप बड़ा आरओ प्लांट बना रहे हो और आप एक छोटा सा कहीं कोने में डाल दिया तो वो तो नहीं चलेगा ना सर।
जी।
उसको मशीन जो जो रखने के लिए उतना जितना जगह होना चाहिए उतना आपके पास होना चाहिए, बस, है कि नहीं?
नहीं सर, बाकी मशीनें तो हैं बस कुछ जो बेसिक मशीनें हैं बड़ी बड़ी ज़्यादा बड़ी हैं वो उतना ही एरिया नहीं है।
हाँ। ये सब चीजें वो लोग वेरीफाई करेगा। यदि उनको लगा कि हाँ इसमें हो जाएगा तो आपको मिल जाएगा, आप अप्लाई तो करके देख सकते हो, है कि नहीं?
Okay sir.
उसके लिए जो भी नॉर्म्स है, गवर्नमेंट के जो भी नॉर्म्स है वो रिक्वायरमेंट होना चाहिए, बस इतना ही।
जैसे जब आपको ओईएम पैनल मिल जाएगा तो आपको यहाँ पे वेंडर सेलर पैनल के नीचे एक, अच्छा ये गलत आईडी खुल गया, देखो इसमें ओईएम पैनल नहीं है, देखो सिर्फ रीसेलर पैनल है क्योंकि ये ओईएम नहीं है। मैं अभी ओईएम का अकाउंट खोलूंगा तो आपको पता चलेगा कि उसमें रीसेलर के पैनल के नीचे ओईएम पैनल नजर आएगा। पहले वाला आईडी लॉग आउट नहीं हुआ था। अब देखो सेलर पैनल दिख रहा है यहाँ, ओईएम पैनल, मतलब मैं इस कैटेगरी में ओईएम हूं। अब मैं इस कैटेगरी के इतने लोगों को ऑथराइजेशन दे सकता हूँ, इतने सारे कैटेगरी, ठीक है, इतने में मैं ओईएम लेके बैठा हूँ। अब मेरा इसमें कोई प्रोडक्ट देखेंगे तो आपको दिखेगा कि मैं उसमें एज ए ओईएम हूँ। मेडिकल स्टोर लॉग इन करो, जेम का साइड डाउन, चलो ये कैटेगरी में मैं किस ब्रांड में हूँ, अनब्रांडेड छाबड़ा एजेंसी बोल। मैं ये कैटेगरी सर्च कर देता हूँ जेम पे, आप भी सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पे जो मेरे प्रोडक्ट है वो ओईएम वेरीफाइड होगा, और आप मेरा प्रोडक्ट को यदि प्रोडक्ट को पेयर करते हैं तो मेरे पास अप्रूवल के लिए आएगा, और जब तक मैं यहाँ पे आपको अप्रूवल नहीं दूंगा तब तक आप देखो एक प्रोडक्ट मेरा लिस्ट है एज ए है कि नहीं मेरा प्रोडक्ट। अब जब तक मैं इसका किसी को अप्रूवल नहीं दूंगा तब तक ये प्रोडक्ट कोई भी मेरा प्रोडक्ट टच भी नहीं कर सकता। जिनको अप्रूवल दिया है वही वाले लोग मेरे प्रोडक्ट को पेयर कर सकते हैं। व्यू ऑल सेलर, इतने लोगों को अप्रूवल दिया, एक दो, देखो मैंने कितने, एक तो मेरा ही है तीन हजार वाला, और मैंने अप्रूवल कितने लोगों को दिया है, एक दो तीन चार, चार लोगों का अप्रूवल दिया है ना। तो यहाँ पे देखो मैंने चार लोगों के नाम डिस्प्ले होंगे मेरे पैनल पे। मैंने किसी को निकाल दिया तो वहां से निकल भी जाएगा। सुट, फिर से हम गलत जगह पे जा रहे हैं।
हेलो सर।
एक मिनट सर, बीच में नहीं बोलेंगे, मैंने ऐसा बताया था। कुछ पूछना है हैंड रेज कर लो।
यहाँ पे आते हैं manage approval, okay, and seller. किसको किसको मैंने अप्रूवल किया है, देखो इसने मुझे अप्रूवल मांगा है अजय कुमार कॉन्ट्रैक्टर ने, मैं इसको अप्रूवल करूंगा तो और एक लिस्ट बढ़ जाएगा। मैंने अप्रूव नहीं दिया है, पेंडिंग है। अप्रूवल किसको दिया है, तो ऑथराइज्ड बोल के। तो देखो यहाँ चार वेंडर के नाम आएंगे, पांच, ये पांच वेंडर को मैंने दिया है। अब मैं इसको निकालना चाहता हूँ, मान लीजिए, ठीक है, जयस एजेंसी को अनऑथराइज कर दूंगा तो उसके प्रोडक्ट भी निकल जाएंगे मेरे पैनल से। तो ये है ओईएम का काम। ओईएम अपना आपका प्रोडक्ट कभी भी आपके लिस्ट से अपने पेयर किया हुआ प्रोडक्ट भी निकाल सकता है, कभी भी आपको वहां से बाहर भी कर सकता है। तो ये है एक समराइज आपका जो मैं आपको सिखाने वाला हूं। ये इसको छोड़ के छोटी छोटी चीजें होंगी, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। ये छोड़ के बाहर में और कुछ चीजें सिखाने वाला हूँ, सेलर में भी, जैसे कि ऑर्डर्स, जब आपको ऑर्डर मिल जाएगा तो आप इनवॉइस कैसे बनाओगे, फिर बायर में सीआरसी कैसे जनरेट होगा, जो मटेरियल को रिसीव कैसे करता है बायर, बीड बनाते कैसे हैं, एल वन कैसे करते हैं, डायरेक्ट परचेज करते हैं। इन शॉर्ट, यदि शॉर्ट समरी में बताएं तो आपका आपके अकाउंट बनाना से लेके आपका ऑर्डर आपको दिलाने तक और उसका बिल प्रोसेस करने तक हम आपको सिखाएंगे। उसके लिए जो जो आपको करना पड़ेगा वो सब चीज मैं आपको यहाँ पे क्लास में बताऊं। देखो यहाँ पुश बटन प्रोक्योरमेंट है, बोलिए किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट्स है तो पूछिए।
हेलो सर।
बोलिए सर।
सर ये ओएम प्रो, ओईएम प्रोडक्ट में जैसे ऑथराइजेशन अगर हमें मिल जाता है तो उस प्रोडक्ट को क्या सर मैं अपनी कंपनी नेम से रीनेम करके मार्केट में सेल कर सकते हैं?
नहीं
अच्छा, okay, thank you sir.
Sir O U M sir हम डिस्ट्रीब्यूटर से भी अपनी फर्म के नाम से
ले सकते वो अब लेटर की बात नहीं, वहां एक कोड रहता है, वो कोड मिलना चाहिए बस, यहाँ कोई लेटर की जरूरत नहीं है।
लेटर ले सकते हैं।
एक कोड आपको मिलेगा, वो कोड आपको मिल गया तो बस हो गया। वो कोड सही दिया या गलत ये जेम आपको तुरंत बता देगा।
हेलो। हेलो।
Okay sir.
हाँ बोलिए सर।
सर, अगर कोई ब्रांड GEM पर रजिस्टर्ड नहीं है तो क्या हम उसको
हम्म रजिस्टर करना चाहते हो तो यदि आपके पास इंडिया की कंपनी है तो ट्रेडमार्क लगेगा, इंडिया के बाहर की कंपनी है तो ऑथराइजेशन लेटर लगेगा।
ऑथराइज कर सकते हैं? हाँ जी।
नहीं, वो कोई भी ब्रांड मुझे, मैं उसका ऑथराइजेशन लेकर के उसको सेल कर सकता हूँ?
मैं बात वो नहीं कर रहा हूँ, आप अभी अलग क्वेश्चन पूछे ना सर। अभी पहले क्या क्वेश्चन पूछा कि कोई मार्केट में यदि जेम की में कोई ब्रांड अवेलेबल नहीं है तो क्या वो ब्रांड आप भी लिस्ट कर सकते हो।
हाँ जी।
वो ब्रांड लिस्ट करने के लिए आपको क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा?
हाँ जी, हाँ जी, वो
वो ब्रांड लिस्ट करने के लिए आपको जो डॉक्यूमेंट्स लगेगा, यदि वो ब्रांड इंडिया का है तो ट्रेडमार्क लगेगा, यदि इंडिया के बाहर का है तो ऑथराइजेशन लेटर लगेगा।
हाँ जी। ठीक है। ठीक।
उसने आपको प्रोवाइड कर दिया तो अपने ही प्रोफाइल से आप वो ब्रांड रजिस्टर कर सकते हो, और जैसे आप ब्रांड रजिस्टर कर दोगे सबको पूरे जेम में जितने भी लोग हैं सबको वो ब्रांड दिखना चालू हो जाएगा। ठीक है, बोलिए।
हेलो सर।
Okay sir.
Sir मेरा सवाल ये है कि जो आपने बताया ओईएम जो ऑथराइजेशन देगा, इसके लिए कोई अमाउंट भी लेता है क्या वो, या फिर बिना उसके अमाउंट के देगा सर?
हाँ, ये तो आपके और उनके बिजनेस की बातें हैं।
अच्छा।
अब आप मेरे से ऑथराइजेशन लेंगे तो मैं तो कोई बिजनेस नहीं देता, मैं पैसे में सेल करता हूँ। मेरे पास सभी चीज़ों का अप्रोक्सीमेटली ऑथराइजेशन है, तो मैं कुछ अमाउंट लेता हूँ, आपको ऑथराइजेशन देता हूँ। आपको सामान जहाँ से खरीदना है, जिससे खरीदना है खरीदो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मैं डीलर होता तो मैं आपको ऑथराइजेशन कोड फ्री में नहीं देता, मुझे बिजनेस बड़ा करना है तो मैं आपको ऑथराइजेशन कोड के बदले बोलता कि मुझे बिजनेस दो, मैं आपको फ्री में ऑथराइजेशन दूँगा। तो हर एक बिजनेस पॉलिसी के हिसाब से अलग अलग चीजें बदल जाएगी, है कि नहीं?
Okay okay.
Abhishek sir, Abhishek Verma.
Sir GeM में क्या अपन केवल प्रोडक्ट बेस ही या सर्विस बेस्ड टेंडर भी होता?
सर्विस भी है सर, यहाँ पे एक सर्विसेज भी है। मार्केट में जाएँगे तो यहाँ पे सर्विसेज भी है, दो चीजें, प्रोडक्ट एंड सर्विसेज। सर्विसेज भी है, सर्विसेज जैसे मैन पावर, व्हीकल हायरिंग। आपके सर्विसेज क्या है बताओ?
अ, सर एक्चुअली बस पूछा जस्ट नॉलेज के लिए।
अच्छा नहीं, सर्विसेज भी है, सर्विसेज भी बताता हूँ। सर्विस में भी लिस्ट कैसे करते हैं, सर्विसेज का टेंडर कैसे भरते हैं, सर्विसेज का टेंडर बनाते कैसे हैं, ये सब सर्विसेज है। प्रोडक्ट का केस बड़ा है, सर्विसेज का पार्ट छोटा है, पर सर्विसेज भी बताऊँगा।
इसमें एमसी वगैरह आती है सर क्या सर्विसेज में एमसी वगैरह जिस तरीके से अपन कंप्यूटर सेलिंग जो होती है?
हाँ, एएमसी है ना। यस यस, एएमसी अभी अलग अलग है। देखो एएमसी डाला तो इतने सारे एएमसी है, ठीक है ना।
Yes yes yes.
और Annual मेंट इसको दो बोलते हैं, एक कुछ जगह पे एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट बोल के भी है, तो दोनों नाम से आपको सर्च करना है, है ना।
और जैसे डिपार्टमेंट्स में डेटा एंट्री ऑपरेटर वगैरह निकलते हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, वो वो मैन पावर सर।
हाँ, वो मैन पावर, वो मैन पावर हो गया, मैन पावर में हो गया, इसको बोलते हैं मैन पावर आउटसोर्सिंग। इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। फैसिलिटी मैनेजमेंट अलग है, मैन पावर आउटसोर्सिंग बोलते हैं इसको। फिक्स्ड में सैलरी बेस्ड है, और मैन डेज वगैरह चाहिए तो डेली बेसिस पे चाहिए तो मैन डेज या मिनिमम वेजेस, ठीक है।
जी।
Hello sir.
Ashutosh sir.
Hello sir.
हाँ आशुतोष सर बोलिए।
हेलो
हाँ बोलिए।
सर, मैं पूछ रहा था कि अगर दो डिफरेंट रीसेलर्स हैं तो अगर एक कंपनी ऑथराइजेशन कोड दे रही है तो वो दोनों के लिए सेम होगा कि डिफरेंट होगा? मतलब मैं किसी और रीसेलर से मांग सकता हूँ क्या?
नहीं नहीं सर, आप मेरा ऑथराइजेशन ले लो, आपको बोलेगा ये ऑथराइजेशन कोड काम नहीं करेगा।
अच्छा, वो ऑथराइजेशन कोड काम
सर आप जहाँ सोचता जैसे सोचते हो ना उससे ज्यादा सोच के बैठा है GEM,
नहीं।
है ना।
जी सर जी।
और यदि ऐसा होता तो मैं आपको पहले ही बता देता, तो वो पॉसिबल नहीं है ना, इजी नहीं है, देखो इतना है ना।
ठीक है।
फिर ऑथराइजेशन कोड पच्चीस हजार, बीस हजार, तीस, नहीं।
हेलो सर.
Palas sir, Palas Dutta
Hello sir. Hello sir.
sir please, इनका नाम ले रहा हूँ वही लोग बोलेंगे, आगे नहीं।
Sir.
आपको पूछना है तो हैंड रेज का ऑप्शन अवेलेबल है, चैट बॉक्स ऑप्शन अवेलेबल है, नहीं या फिर जो हैंड रेज करेगा उनको ही पहला क्वेरी लूंगा। हाँ दत्ता सर बोलिए।
सर सर जी मेरे को ये पूछना था, सर्विसेज में जैसे हम इंटीरियर का काम करते हैं, कोई ड्राइंग का काम करते हैं, जैसे स्कूल वगैरह हो गया, तो उसमें हम उसका जैसे मॉडिफिकेशन का काम करते हैं, जैसे किंडर बच्चों के लिए बनाना है, जैसे काफी ड्राइंग वगैरह।
बराबर। हम्म, बराबर। हाँ वो कस्टम बिड आएगा, डायरेक्ट ऑर्डर नहीं मिलेगा उसका, कस्टम बिड का टेंडर निकलेगा और कस्टम बिड के थ्रू से आप टेंडर भर सकते हो।
उस, उ, नहीं नहीं, उसका फिर अगर सर्विसेज अगर हमने अपलोड करना चाहते हैं GEM में कुछ कैटलॉग्स वगैरह नहीं कर सकते?
नहीं कर सकते, जो कैटेगरी GEM पे अवेलेबल है वही कर सकते हो।
अच्छा, इसका कोई वो नहीं है ना?
वो आपको मिल सकता है ऑर्डर टेंडर के थ्रू से।
अच्छा sir, okay, thank you sir.
Anjali Verma, Verma madam, Anjali madam बोलिए ना प्लीज।
सर ये जो आ, मेरा भी सर्विसेज का ही काम है सर, प्रोडक्ट का नहीं है।
हाँ
So same renovation interior designing वाला। Now the point is कि उसके लिए तो हमें कोई कैटेगरी रेज करनी नहीं होती है, तो उसमें जब हमें प्रोडक्ट का ब्रांड मांगते हैं तो वो ब्रांड के लिए authorisation we do not need ना।
सर्विसेज में ऑथराइजेशन नहीं मांगते ना मैडम?
ऑथराइजेशन नहीं मांगते, ब्रांड नेम मांगते हैं। सो इसीलिए that was very confusing for me कि अगर ब्रांड नेम मैं डाल रही हूँ तो क्या मुझे उस ब्रांड से कुछ ऑथराइजेशन लेना है?
नहीं मैडम, सर्विसेज के लिए सर्विसेज में no need for authorization in service category.
Okay, आप इसको डिटेल में बताएंगे ना सर्विसेज वाला सर?
Authorization हाँ हाँ हाँ, बीड जब पढ़ाऊंगा ना, बीड में सब आपको बताऊंगा।
जी।
सर्विसेज लिस्ट करने के लिए आप खुद ओईएम हो, यहाँ पे कोई रीसेलर या कुछ है नहीं, है ना।
डन डन। हाँ जी।
सर्विस प्रोवाइड करते हो तो ये सर्विस प्रोवाइडर बोलते हैं ना,
हाँ जी।
तो ऐसा कुछ अलग नॉर्म्स नहीं है, तो सर्विसेज एकदम सिंपल है। ये Q two Four ऐसा कुछ नहीं है वहाँ पे, simple.
Done done. Thank you sir, thank you.
Yogesh Kumar Khurana.
Sir, good evening. Is there any category list available on GEM portal to view our items and in which category they belong to?
Yogesh sir please question repeat करेंगे please.
Is there any category list available on GEM portal to view our items and to which category they belong to?
Yes sir, only Q four का कैटेगरीज अवेलेबल है, जो मैडम आप लोगों को आपके व्हाट्सएप के लिस्ट में आपको जब नोट्स शेयर करेंगे तो आपको वो नोट्स के साथ वो क्यू फोर कैटेगरी का लिस्ट शेयर कर देंगे। Q three, Q two, Q one के लिस्ट शेयर नहीं है तो वो पॉसिबल नहीं है। क्यू फोर कैटेगरीज के लिस्ट है तो वो मैडम आपको शेयर कर देगी।
Thanks, sir. Thank you.
Next query किसी को है?
सर आप सर अपन ने एक category Q five category skip करी है, उसका क्या रीजन है?
अभिषेक वर्मा। हाँ, फाइव में जनरली जो प्रोडक्ट थे वो थे हैंडक्राफ्ट, जो अभी हैंड, हाँ वो अभी मैक्सिमम जो क्यू फाइव की कैटेगरी थे वो अभी क्यू वन में शिफ्ट होते जा रहे हैं, तो क्यू फाइव अभी है ही नहीं जनरली।
हैंड अच्छा सर, और दूसरी बात सर, ये सेशन जो अपने चल रहे हैं इनकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होगी हमें बाद में क्या?
यस यस, आप डाउनलोड कर लीजिए BHAGAT TECHNO का ऐप, आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। मैं फिलहाल आप लोगों के लिए ये बना देता हूँ, हाँ आपके बैच बना देता हूँ, मतलब यहाँ से आप एक्सेस कर पाए।
Okay, thank you sir, thank you.
तो Sir chat box में खुल नहीं पा रहा हूँ। ओके, चैट बॉक्स में सबके क्वेरीज हैं। हाँ बोलिए नेक्स्ट सर। गोर्जे सर, अरे
हेलो, आवाज आ रही है सर?
हेलो।
गोर्जे सर पहले सर, हाँ तो मैं चैट बॉक्स इसलिए यस, बोलिए सर।
जी सर। सर my self George. हाँ सर, सर ये क्यू सिक्स कैटेगरी जो आपने बताया वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जो है, तो इसमें सर ये डिस्ट्रिक्ट वाइज ये कौन डिसाइड करता है कि किस डिस्ट्रिक्ट में क्या प्रोडक्ट जो है फेमस है, और इसमें सर हम अपना प्रोडक्ट कैसे लॉन्च कर सकते हैं?
हाँ हम्म।
मान लीजिए जैसे हम अपने डिस्ट्रिक्ट का कोई प्रोडक्ट अगर डालना चाहें तो इसको कौन डिसाइड करेगा कि ये हमारी सिटी का फेमस प्रोडक्ट है?
ये तो डिसाइडेड है, ये आपको डिसाइड ऑलरेडी गवर्नमेंट ने डिसाइड करके रख दिया है, है ना, उनके पास सभी डेटा अवेलेबल, तो वो तो हो गया।
अच्छा अच्छा सर। अच्छा जी जी।
अब आपको जो इसमें ओईएम बनना है तो आप इजीली ओईएम बन सकते हो, क्योंकि क्यू सिक्स कैटेगरी अभी नया है।
अच्छा।
जैसे कि जेम जब नया था पूरा बुला के ओईएम दे रहे थे कि आ जाओ ओईएम बन जाओ, ओईएम बन जाओ, वेरिफिकेशन ओईएम बन रहे थे।
अच्छा अच्छा। हम्म, जी जी।
अब देखो ओईएम की हालत कैसी हो गई है।
जी। हम्म हम्म।
अभी क्यू सिक्स कैटेगरी में आपको इजीली ओईएम मिल जाएगा, अभी बुला बुला के दे रहे हैं।
तो ज़्यादा चाहिए मैन्युफैक्चरिंग के लिए कुछ नहीं, आप इजीली बन सकते हो।
जी जी।
239 बैच है ना ये,
हम्म हम्म। जी जी, thank you sir.
ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है फिलहाल आपके लिए। यदि आप उस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो तो आप ज़्यादा नहीं, उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए थोड़े बहुत चीज़ें लगेंगे, वो मशीन्स ला सकते हो, थोड़ा प्रोडक्शन दिखा सकते हो, तो आप ओईएम बन जाओगे। डॉक्यूमेंटेशन का पार्ट आपके लिए बहुत बेसिक रहेगा।
Thank you sir, thank you.
Next Aditya बोलिए।
hello. हाँ सर, मेरा सवाल ये था सर आपसे कि आपने कहा ना कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा उसके अंदर ओईएम के लिए, उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे सर?
उसका लिस्ट देखो आपको मैडम शेयर कर देगी और हम लोग क्लास में भी बताएँगे।
Okay okay. और मेरा ये सवाल ये भी था सर एक, कि मान लीजिए जैसे मैंने रजिस्ट्रेशन करवा लिया इसके ऊपर और मेरी आईडी बन चुकी है, तो जब भी बिड निकलेगी तो मेरे पास नोटिफिकेशन आएगा या मुझे सर्च ही करना पड़ेगा बार बार जा के?
हाँ, उसके नोटिफिकेशन आएँगे आपको।
अच्छा, नोटिफिकेशन आ जाएगा जैसे ही कोई नई बिड निकलेगी।
यस, उसके नोटिफिकेशन आपको आ जाएँगे जब भी नया बैच, एक मिनट, उसका आपको आ जाएगा नोटिफिकेशन।
ओके।
यहाँ पे आपको दो बैच का वीडियो का एक्सेस मिलेगा, एक पुराना एक नया। प्रतीक सर, प्रतीक सर।
हेलो।
अ, सर जैसे कि अभी बाहर की जो आईडी रहती है, कभी कभी है ना दो आईडी रहती है, जैसे अभी ग्राम पंचायत की एक ग्राम पंचायत है तो वहाँ पे है ना उनकी चेकर की आईडी है और एक अ, मतलब अ, और एक है।
हाँ बताओ। ग्राम पंचायत और ग्राम मेकर मेकर
तो जब अपन को बीओ की टेंडर लगाना है तो अपन किसमें से लगाएँगे, चेकर की आईडी से या जो रेगुलर है उससे?
ये तो नहीं बोल सकते चेकर की लगाएँगे या मेकर की लगाएँगे, पर मैं ये बता सकता हूँ जो बायर होगा, जिसको बायर का रोल असाइन किया है।
हम्म,
जनरली सरपंच को बायर का रोल असाइन, सॉरी, हाँ, सरपंच को बायर का रोल असाइन करना चाहिए, पर बहुत जगह पे ग्राम सेवक को भी बायर का रोल असाइन किया है,
हम्म, अच्छा। हाँ हाँ ठीक है सर।
जिसमें सिलेक्ट कंसाइनी लॉग इन करके देखने का, सिलेक्ट कंसाइनी का ऑप्शन जहाँ पे आएगा उसमें आप ऑर्डर पर डायरेक्ट परचेज भी कर पाएँगे और बीड भी लगा पाएँगे।
हम्म, हम्म, अच्छा अच्छा, ठीक है sir, okay, thank you.
Nikita madam.
Sir actually basically ना मेरा जो वर्क है वो स्वच्छता अभियान में लाइक जैसे डस्टबिन, आंगनवाड़ी, ये एक्स वाई जेड जो भी रिलेटेड है उसके रिलेटेड। बट जैसे अ, मैंने नॉर्मली जैसे यूट्यूब से कुछ कुछ ऐसे थोड़ा स्टडी किया हुआ, तो मतलब I am registered also actually, but उसमें हो क्या रहा है ना कि ऑल कैटेगरीज मतलब ऑल स्टेट का वगैरह, तो वो आप आगे ये पार्ट पर मतलब जैसे महाराष्ट्र डिस्ट्रिक्ट वाइज में है, तो वो आप बताएँगे ना उसके रिलेटेड कि ये पर्टिकुलर आप इसी टेंडर को सर्च कर सकते हैं, जैसे ये पर्टिकुलर इतने ही हमारे प्रोडक्ट है।
नहीं समझा नहीं, मतलब मैं आपको देखो यहाँ पे मैडम, आपको जो भी रूल्स है टेंडर सर्च करने के वो सभी चीजें बताऊँ।
हाँ हाँ।
अब उसमें कुछ रूल्स नहीं है, अभी ये महा टेंडर्स में यदि आपने काम किया है तो उसके हिसाब से नहीं है, आप कुछ सर्च नहीं कर सकते तो नहीं कर सकते तो वो नहीं कर पाएंगे।
ओके। हाँ।
मतलब किस किस तरीके से
नहीं नहीं, I mean like state wise, at least state wise तो
हाँ, state wise डिस्ट्रिक्ट वाइज सर्च कर सकते
ओके, वो सर्च कर सकते हैं, फाइन।
हैं, स्टेट वाइज भी देख सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट वाइज भी देख सकते हैं, वो तो मैं आपको अभी भी दिखा।
तो वो अ, वो आगे आएगा जब आप बताएंगे उसे।
List bid, list of bid, without login, login नहीं करना है, लॉगिन नहीं करेंगे।
ओके।
बिड में जाएंगे, लिस्ट ऑफ बिड, यहाँ आपको एडवांस सर्च मिलेगा। एडवांस सर्च में सर्च बाय कंसाइनी लोकेशन। अब बोलिए आपका कौन सा स्टेट है,
महाराष्ट्र।
डिस्ट्रिक्ट?
ठाणे। ना अ, मतलब मुंबई से नवी मुंबई।
थाने या नवी मुंबई?
हाँ, ठाणे ठाणे।
तो थाने के लिए आपको जितने भी टेंडर है पूरे थाने में three thirty two tenders Thane में अभी फिलहाल लाइव है, ऑनगोइंग से, तो आपको टेंडर यहाँ दिख जाएंगे। कौन से डिपार्टमेंट का है वो
तो ऐसे कोई भी अ, मतलब लाइक जैसे कोई भी डिस्ट्रिक्ट वाइज में like like Latur Beed and location, वो हम इस टाइप में सर्च कर सकते हैं यहाँ पे।
hmm. सभी लातूर, बुल्ढाना, जलगांव, जहां देखना है।
ओके। हाँ। ओके ओके। तो मतलब ये पर्टिकुलर जो भी ग्राम पंचायत वाला है वो भी हमें यहाँ पे शो हो जाएंगे।
हाँ हाँ, यस यस। या फिर आपको ग्राम पंचायत का नाम पता है तो आप डायरेक्ट यहाँ ग्राम पंचायत के नाम से देख सकते हो, कौन सा डिस्ट्रिक्ट का, सेम महाराष्ट्र का।
ओके।
तो महाराष्ट्र में आपके ग्राम पंचायत का नाम क्या है, आपको ग्राम पंचायत, हम लोग उसको पंचायत समिति या पंचायत राज बोलते हैं
अच्छा जो ओके। ओके।
हमारे महाराष्ट्र में जनरली। अलग अलग जगह पे थोड़ा अलग अलग, अहमदनगर, अकोला, अमरावती दिखवा गया।
ओके डिस्ट्रिक्ट वाइज।
ये अभी हाँ डिस्ट्रिक्ट में औरंगाबाद का देखना है, औरंगाबाद सर्च कर देंगे तो मुझे औरंगाबाद का मिल जाएगा। औरंगाबाद में अभी फिलहाल औरंगाबाद पंचायत समिति में पूरा एक ही टेंडर निकला है। एक्चुअली ये कम होने का रीजन ये है कि महाराष्ट्र में अभी पंचायत समिति में ये मराठवाड़ा में अभी अकाउंट बन रहे हैं पूरे मराठवाड़ा में, इसलिए अभी थोड़ा सा यहाँ पे टेंडर कम निकलेंगे, बाकी जगह पे आपको, आपको बहुत ज्यादा निकलते हुए दिखाई देगा।
ओके। ठीक है सर, क्लियर।
बोलिए नेक्स्ट, मोहसिन खान, खान सर बोलिए।
Hello sir.
बोलिए सर।
हेलो सर।
हाँ खान सर बोलिए ना।
हाँ सर, जैसे गवर्नमेंट बॉडी के लिए सर जो है, जैसे अ, कितने आईडीज जो है as a as a buyer जो है जरूरी होती है कोई टेंडर पब्लिश करने के लिए सर?
बस दो।
दो आईडी।
एक, हाँ, एक जिससे बायर होगा, कंसाइनी होगा, और एक पेमेंट अथॉरिटी।
जी। अच्छा अच्छा, ठीक सर, ठीक, thank you sir.
सर।
हाँ सर बोलिए।
अ, जैसे अभी आप ये बिड दिखा रहे थे, किसी किसी बिड में सर बिड एस्टिमेटेड लिखा होता है, किसी में बिड अमाउंट नहीं लिखा रहता है।
सब बायर डिसाइड करेगा कि बायर को क्या डिस्प्ले करना है और क्या नहीं करना है।
तो हमें डायरेक्ट बायर से पूछना पड़ेगा कि इसका बिड जो अमाउंट है, ये बिड अमाउंट कितने में कितने का है।
कितने का है।
हाँ जी।
हाँ सर।
जैसे कभी कभी कुछ टेंडर जो पाँच लाख से कम के होते हैं उसमें वैल्यू नहीं लिखा रहता।
ये देखो सर एक चीज है, आप मान लो कोई, सुनो सुनो सुनो, ये सिंपल सा लॉजिक समझते हैं आप। यहाँ पे आप एक दुकान में कोई सामान खरीदने, बस मान लीजिए आपको एसी आपके घर के लिए खरीदना, आप एसी के एक शॉप में गए, एसी वाला शॉप, सुनिए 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 मेरी एक चीज मेरा मैं पहले क्लियर कर लूँ।
सर जैसे मुझे ऑल ऑल एक मिनट एक मिनट सर, मेरी क्वेरी, ऑल इंडिया मुझे प्रोडक्ट बेचना है। ऑल इंडिया। जी।
आप एसी के दुकान में गए और आपको एसी वाला शॉपकीपर पूछा तो सर आपका बजट कितना है, आपकी मर्जी है ना, आप बजट बताएंगे या नहीं बताएंगे, क्योंकि आप बायर हो।
आप नियर बाय जाएंगे। हाँ। यहाँ पे सर कम्युनिकेशन लाइव है।
हाँ तो उसकी मर्जी है।
यहाँ पे हम डायरेक्ट बात कर रहे हैं अपनी सेलर हमसे डायरेक्ट बात कर रहा है है ना।
सर यहाँ सर कंडीशन यहाँ पर भी सेम है कि बायर की मर्जी है, बायर चाहे तो बता सकता है, नहीं तो नहीं बता सकता, उनके पास ऑप्शंस ओपन है।
मतलब तो इसमें हम वैल्यू नहीं, एस्टिमेटेड वैल्यू।
नहीं आप हाँ, नहीं, आप नहीं कर सकते। पाटिल सर।
सर।
हाँ बोलिए।
हाँ सर अभी एक सपोज एक पंचायत है, जैसे कि ग्राम पंचायत रहेगी तो ग्राम पंचायत में सब अ, सभी ऑर्डर, मैंने तो सुना है कि अ, एक दिन में हम उसको जेम के ऊपर अ, पुरवठा कर सकते हैं, मतलब जो अपना भी जो भी मटेरियल है, जैसे कि हाँ।
हाँ सब खरीद सकते हैं, सब परचेज कर सकते हैं, ऐसा बोल रहे क्या?
नहीं नहीं नहीं, सब हम अ, अभी तो उनको देना है, पंचायत को हमें एज ए सेलर करके हमें अ, वो मटेरियल देना है, प्रोवाइड करना है।
हम्म हम्म, ग्राम पंचायत को देना है। यस यस यस। हम्म।
तो प्रोवाइड करना है तो अ, सर अभी सपोज हम अभी जेम के ऊपर जो ऑर्डर जो पब्लिश करते हैं ना, तब सात आठ मटेरियल अलग अलग तरीके के रहेंगे, जैसे कि सोलर पैनल, प्रिंटर रहेगा, कंप्यूटर रहेगा, कोई प्रशिक्षण का पार्ट रहेगा।
हाँ।
अभी भी तो अ, फिलहाल ये एग्रीकल्चर लोगों को अपने जो गांव में जो जितने भी खेती करने वाले लोग रहते हैं
बस। हम्म हम्म,
उनको थोड़ा प्रशिक्षण देने के लिए वो भी एक साथ में जो ठराव हम लेते हैं तो एक ही ठराव में हम अ, सर वो पब्लिश कर सकते हैं।
ठहराव ले सकते हो। हाँ कर सकते हो, या फिर उसके हर एक आइटम को अलग अलग डायरेक्ट परचेज भी कर सकते हो, या सब मिला के एक टेंडर भी बना सकते हो।
एक टेंडर बना सकते हो एक दिन में अ, सर अपने को ही वो फाइनल करना है, जैसे कि वो अ, पंचायत अपने फेवर में है।
हाँ तो आज फिर उसके डायरेक्ट उसके
अ, सुनिए सुनिए सर मेरी बात सुनिए, पंचायत अपने फेवर में है और दूसरी बात यह है।
मैंने दिखाया, ये ठहराव आ गया, ठीक है।
मतलब ये ठहराव हो गया ना आपका,
अच्छा। अच्छा, ये ठहराव है, बराबर है।
बराबर ठहराव है। अब यहाँ पे आपका है कि यहाँ पे अलग अलग खरीदना है, तो अलग अलग एक एक आइटम का एक एक खरीद के डायरेक्ट परचेज भी कर सकते हो। ये सभी आइटम का बीड भी बना सकते हो या अलग अलग आइटम का अलग अलग बीड भी बना सकते हो।
डायरेक्ट परचेस भी कर सकते हैं। अच्छा, तो सपोज ये ये ऑर्डर है, ये ये जो पंचायत है जो आपने दिखाया है, वो पंचायत जो है वो पंचायत हमारे फेवर में है, उनको हम पहले से ही
पहले से। हाँ हाँ।
सपोज अभी हमें जेम पे उनको देना है तो कोई का ऑथोराइजेशन हमारे पास नहीं है, तो नॉन ब्रांडिंग में हम उनको दे सकते हैं
नहीं, फिर उसको टेंडर के थ्रू से ऑर्डर ले सकते हो विदाउट ऑथराइजेशन। उसके लिए कस्टम बिड या बीओक्यू बिड बना के ऑर्डर ले सकते
जेम पे ही।
हो जेम पे।
अच्छा ठीक है सर। और वो ये अ, मत, क्या सर?
अदरवाइज मैं मैं समझा आपकी पॉइंट से, जो आपको आपका प्रोडक्ट ये पूरा का पूरा ऑर्डर, जैसे ये ये जो भी ऑर्डर्स है ये पूरा का पूरा आपको ऑर्डर चाहिए। अब आरओ प्लांट क्यू थ्री में है तो इसका ऑर्डर आप इजीली डायरेक्ट परचेज कर सकते हो।
हाँ पूरे सही है, सही है सर, सही है।
ठीक है, अब यहाँ पे आते हैं रेफ्रिजरेटर,
सर आपका आवाज थोड़ा ब्रेक।
वो आपके यहाँ पे प्रॉब्लम होगा सर। अब रेफ्रिजरेटर की बात करते हैं तो ये क्यू टू में, तो ये ऑर्डर हम नहीं ले सकते, तो यहाँ पे जो हम ऑर्डर नहीं ले सकते इसका टेंडर निकाल देंगे।
मेरे यहाँ तो
ठीक है,
अच्छा वो चलेगा वैसा किया जेम के ऊपर तो चल चल सकता है।
हाँ, मैं आपको ये सभी चीजें पूरा बताऊंगा कि ये पूरा का पूरा ऑर्डर आपको कैसे मिलेगा, चाहे आपके पास ऑथराइजेशन रहे या ना रहे।
अच्छा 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 सर, ओके सर, ओके।
ठीक है,
हाँ, एक्सक्यूज मी सर. हेलो.
हाँ बोलिए सर।
आ, क्या मैं अभी कर्नाटक में हूँ, मैं दूसरा डिस्ट्रिक्ट या स्टेट का भी ऑर्डर ले सकता हूँ सर?
यदि आपके पास जीएसटी है तो ले सकते हैं।
हाँ, जीएसटी है तो ले सकते हैं। ठीक है सर, ठीक।
Hello sir.
हाँ बोलिए सर।
अच्छा, जैसे आप ये टेंडर दिखा रहे हो, तो जैसे मान लीजिए किसी के पास इनमें से कोई एक ही सामान अवेलेबल है मान लीजिए, तो क्या वो भी भर सकता है या जिसके पास सारे होने चाहिए वही भर सकता है?
टेंडर नहीं, ये टेंडर, ये टेंडर, पहली बात ये टेंडर नहीं है, ये ठहराव है, मतलब सेंसन ऑर्डर है, सेंसर का सेंसन कॉपी है। ये सामान चाहिए हमें बायर को, बायर की तरफ से ये लिस्ट मेरे पास आया है और बायर मुझे ही ऑर्डर देना चाहता है।
ओके। हम्म। Okay sir. नहीं, मैं मेरा ये सवाल ये था कि जैसे मान लो टेंडर में अगर पांच छह चीजें निकली है मान लीजिए, तो उन पांच छह चीजें वो सारी चीजें होनी चाहिए या उनमें से अगर किसी के पास एक भी अवेलेबल है तो वो भी टेंडर भर सकता है?
ये सभी चीजें टेंडर पे कंडीशन के ऊपर है। टेंडर कैसे, जो भी टेंडर की बातें हैं ये सब टेंडर जब आप पढ़ूंगा, जब टेंडर आपको समझाऊंगा ना, तो आपको ये सब पॉइंट क्लियर होगा, क्योंकि इसके पीछे के बहुत लॉजिक है।
ओके।
टेंडर के आपको हर एक पॉइंट पता होना।
ओके ओके।
जैसे एक टेलीविजन टीवी का टेंडर निकला है, यहाँ से क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगा।
हम्म,
ये पीडीएफ फाइल जब तक आपको पूरा नॉर्म समझ में नहीं आएगा तब तक आप कुछ भी बोल नहीं सकते।
ये आपको पूरा समझना पड़ेगा ए टू जेड, तो फिर आप टेंडर में एक्सपर्ट हो जाओगे। बोलिए, और कुछ पूछना है?
और जैसे आपने सर आपने कहा था क्यू सिक्स के लिए जो लोकल का वन डिस्ट्रिक्ट वाला रहेगा, जैसे मान लीजिए कोई दूसरी डिस्ट्रिक्ट का है, क्या वो दूसरी डिस्ट्रिक्ट में सेल कर सकता है क्या उसे लगा के?
हम्म, हम्म। सेल कर सकता है, पर ओईएम वहीं के लोगों को मिलेगा, दूसरे को नहीं मिलेगा।
अच्छा, मतलब सेल कर सकता है कोई दूसरी डिस्ट्रिक्ट का भी उसके अंदर, लेकिन
प्राइस लेके सेल कर सकता
ओके ओके।
है। Abhishek sir,
Sir app access नहीं हो रही है, एक मैसेज आ रहा है, वो मैंने आपके व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड किया हुआ है।
कोई प्रॉब्लम नहीं सर, यहाँ पे उसके रिगार्डिंग नहीं है। हमारा जो टीम का जो कंसर्न पर्सन है ना सर, वो आपको उसमें हेल्प करेंगे, ठीक है।
जी जी ओके सर।
आपके जो भी कंसर्न पर्सन है, यदि आपको कंसर्न पर्सन से कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो फिर आप Baishali Madam या फिर jaya Mdam से कांटेक्ट करके अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। उनका जो नंबर है वो नंबर मैंने यहाँ पे वेबसाइट में आप लोगों को दिखा दिया है। या आप वेबसाइट अपना विजिट करेंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा।
जी हाँ।
इनके कंसर्न पर्सन को पहला करना है, यदि वहाँ से आपको कोई दिक्कत आता है तो ठीक है। तो फिर ये मैडम है Baishali Madam and jaya Mdam, वहाँ से भी आपको फिर भी पॉजिटिव रिप्लाई नहीं आया तो मेरा नंबर आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ। ये मेरा नंबर है। सिर्फ मुझे ज़्यादातर पहले व्हाट्सएप कीजिएगा, कॉल थोड़ा इग्नोर कीजिए क्योंकि कॉल हमेशा वेटिंग पे ही आते रहते हैं, इसलिए। तो ये आपको नंबर है। हेलो, आवाज़ आ रही है सर?
यस सर, क्लियर है।
ठीक है, ये मेरा नाम आदित्य पंडित है, ये मेरा नंबर है, ठीक है। तो यदि आपको कुछ लगा ऐसे डाउट्स तो यहाँ पे जिनको भी जो डाउट्स है मैं उनका प्रॉब्लम तभी सॉल्व करूँगा जब आप हमारे ग्रुप में रहोगे। यदि आप हमारे ग्रुप में हैं तो ही आपका प्रॉब्लम मैं सॉल्व सॉल्व करूँगा। अननोन आप मेरे ग्रुप,
सर एक बार जय, जया मैम और वैशाली मैम का भी नंबर शेयर कर दीजिए।
हाँ, ये वेबसाइट में आपको मिल जाएगा, tender solution dot co dot in में। ये ओपन नहीं हो रहा है कोई वजह से, होने के बाद आपको हो जाएगा। पालस सर बोलिए, पालस दत्ता, पालस दत्ता सर
सर जी हेलो।
बोलिए बोलिए।
सर थोड़ा हट के क्वेश्चन है, पूछ सकता हूँ थोड़ा?
हाँ बोलिए
एक एक ही मिनट लगेगा।
बोलिए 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 सर।
हेलो। मैं सर ये ये पूछना चाह रहा था, मेरे पास ओईएम नहीं है, मैं ऑलरेडी जैम में हूँ, आर्मी आर्मी से रिटायर्ड हूँ और आर्मी में सप्लायर का काम करता हूँ।
हम्म, हम्म,
ठीक है सर, तो जैम के थ्रू मैंने जनरल ऑर्डर सप्लाई करता हूँ। अभी जैसे एक रिवॉल्विंग चेयर मुझे बेच, बेचना है, बट मुझे ओईएम नहीं है मेरे पास, तो इसको क्यू टू कैटेगरी में मैक्सिमम जो व्हील वाला चेयर है वो दिखा रहा है, तो इसका कोई ऑल्टरनेट कुछ है नहीं क्या?
हाँ हाँ। हम्म, बराबर है।
अगर मैंने उसी स्पेक- मैं मैं तो डायरेक्ट ऑर्डर ले रहा हूँ, मतलब डायरेक्ट बेचना है मुझे।
कस्टम बिड डायरेक्ट ऑर्डर में नहीं मिलेगा, ऑथराइजेशन मस्ट।
अ, मतलब अगर व्हील होगा तो ऑथराइजेशन मस्ट है ना?
सर ओ ई एम सर आप भी दिला सकते हैं हमारे लिए।
हम नहीं दिला सकते सर, हम आपको हेल्प कर सकते हैं, पर आपके पास सब कुछ होना चाहिए। अदरवाइज कुछ कंसर्न है हमारे पास, यहाँ पे देखो Baishali Madam का ये नंबर है और यहाँ नया jaya Mdam का। और सेकंड थिंग चीज़ें हैं कि ओईएम हम आपको दिला भी सकते हैं, पर उसके चार्जेस यदि आप मैन्युफैक्चरिंग नहीं करते हो तो भी मैं ओईएम दिला सकता हूँ, पर उसके चार्जेस बहुत ज़्यादा है।
मैक्सिमम क्या चार्जेस है सर?
हैं?
क्या चार्जेस?
पाँच
पाँच हजार।
पाँच लाख एक कैटेगरी के लिए, विदाउट विदाउट वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन के साथ चार हजार में हो जाएगा। अब आप सोचो कि आप पांच लाख डाल के फैक्ट्री नहीं बैठा लोगे,
हम्म हम्म, हम्म।
क्यों जाओगे इसमें, है कि नहीं? तो सोच समझ के डिसीजन। चलो ठीक है, चलिए तो कल सेम यही लिंक के साथ छह बजे आप लोग हमारे लिंक में मिलेंगे। पहले के होंगे जैसे छोटे मोटे डाउट्स है वो डाउट्स लेक्चर आपके कवर करूंगा और फिर नया सिलेबस चालू करूंगा। यदि किसी को रजिस्ट्रेशन नहीं है जेम का, तो रजिस्ट्रेशन के लिए आप PAN card, Aadhaar card, mobile number, Udyam, GST, ITR जो भी आपके पास है वो आप रेडी रख लो, आपका मैं रजिस्ट्रेशन करके दे दूंगा। यदि आप
और जिसका है सर उसका
उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं है तो करके दूंगा।
नहीं नहीं, मतलब सर मेरा एक्चुअली मतलब अ, ये अ, क्या बोलते हैं, पासवर्ड ये हो गया है, मतलब वो ओपन ही नहीं हो रहा है तो वो।
तो, तो, तो मैं बता दूंगा जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट तो करूंगा। यदि किसी का रजिस्ट्रेशन नहीं है, नया करना है, तो वो लोग इतना डॉक्यूमेंट्स रेडी रखो, हम आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आप लोग को सबको सिखाएंगे भी और ऑनलाइन करके बता भी देंगे किसी एक का, है ना।
हाँ। ओके।
और जिनका यदि कोई प्रॉब्लम है, प्रोफाइल अपडेट एट्टी परसेंट है, नाइन्टी परसेंट है, तो उनका प्रोफाइल अपडेट करके जैसे मैडम के छोटे मोटे इश्यूज है वो सभी सॉल्व करके दूंगा, ठीक है।
Thank you.
Sir registration के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स है तो वन सेकेंड बोलिए sir.
PAN card, Aadhaar card, mobile number, email ID, GST है तो GST, उद्यम है तो Udyam, PAN, Aadhaar, mobile number, email ID, company का नाम, है ना, ये मैंडेटरी डॉक्यूमेंट हो गया।
PAN card, Aadhaar. Okay sir.
फिर बाद में सब ऑप्शनल है, बैंक, Bank account भी लगेगा, बैंक अकाउंट डिटेल, और उसके बाद जीएसटी है तो जीएसटी, और उद्यम है तो उद्यम, बस।
Okay. Okay sir. Okay. Okay.
Shivaji sir बोलिए, पाटिल सर।
Okay.
हाँ अ, सर मेरी अ, मेरा क्वेश्चन ये था कि सर अ, ये जो रजिस्ट्रेशन का पार्ट है ना, तो सर वो भी हमें सिखाइए।
हाँ
और दूसरी बात अ, मेरा सबसे ज्यादा फोकस ये है कि ऑर्डर जो है ना, अ, जैसे कि ये।
सभी फोकस को हम साइड रखते हैं, हम आपको सब कुछ सिखाएंगे,
Okay sir, thank you, thank you.
हम आपके सभी चीजों पॉइंट को ध्यान रखेंगे। आईफोन आईफोन। और कल से ये ऐसे नाम से जो कनेक्ट होगा उनको सबको मैं रिमूव कर दूंगा विदाउट एनी वार्निंग। तो कल प्रॉपर नाम से कनेक्ट होना है। आईफोन।
हाँ, एक्सक्यूज मी सर।
हाँ, बोलिए।
एक्चुअली जो मैं नंबर रजिस्ट्रेशन के लिए दिया था वो थोड़ा बिजनेस के लिए रखा था, मैं दूसरा जम के लिए सेपरेट नंबर लिया हूँ सर, क्या मैं उसको दे सकता हूँ सर?
हाँ, आप दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक नंबर।
वही उसी नंबर से मैं अभी का, अ, सुन रहा हूँ सर मीटिंग।
अच्छा, नहीं नहीं, नाम यहाँ पे जो आपका रेडमी आ रहा है, ये नाम आप अलग नाम से,
मंदार सर, मंदार है सर मेरा नाम।
वो नाम कल से जब ज्वाइन करेंगे तो नाम वहां पे प्रॉपर, बस इतना ही।
हाँ सर। Okay sir.
चलिए तो फिर क्लास आज यहीं पर खत्म करते हैं। कल छह बजे से सेम लिंक के साथ मिलेंगे, ठीक है।
Thank you sir.
Thank you everyone and good night.
Thank you, good night sir.
Thank you sir, thank you.
Good night.